Hello students, welcome to Unacademy Studios. Let's crack foundation and NTSE. Guys, we are live with this session. Session की जो है शुरुआत कर चुके हैं। यस, लाइव आ चुके हैं। कौन कौन है, कौन कौन आ गया है, ठीक है। तो एकदम राइट टाइम भाई स्टार्ट होता है अपना session, ठीक है। तो बिल्कुल सही टाइम पे अपन ने स्टार्ट कर दिया है session. And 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 मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या स्लॉट्स पे मैं आप लोग के लिए वर्क कर रहा हूँ, ठीक है। तो एकदम फेस्टिव माहौल जो है सब लोग के अंदर में आ चुका है, सबके दिलों में आ चुका है। नवरात्रि स्थापना हो चुकी है, ठीक है। दशहरा बहुत क्लोज है, बट ये जो साल है कुछ इस तरह से बीता है कि पता ही नहीं चला कि क्या हो गया, कब हो गया। घर में सबके सब बंद हैं, घर के अंदर सब बैठे हुए हैं, कोरोना चल रहा है, ठीक है। एंड, uh, हम दिन ब दिन सुन रहे हैं कि कोरोना के केसेस जो है इंडिया में लगातार कम होते जा रहे हैं, बट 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 कहीं ना कहीं ऐसी अपडेट भी आ रही है, इटली की तरफ से सुनने को मिल रहा है कि भाई नेक्स्ट वेव आई है और, और जोर से ऊपर गई है, ठीक है। पता नहीं यार क्या माहौल है, क्या होगा क्या नहीं होगा। इतने में जो है, अ, एक और जो बच्चों के दिमाग में थॉट चल रहा है कि JEE, JEE जनवरी अटेम्प्ट नेक्स्ट ईयर वाला वो भी आने वाला है, ठीक है। नवंबर जो है जस्ट स्टार्ट होने वाला है, बहुत सारी चीजें चल रही है, ठीक है। तो यार देखो सिंपल सी एक चीज है that you need to always always go with this strategy. जो तुम्हारे हाथ में है ना, सिर्फ उसकी चिंता किया करो, ठीक है। बहुत सारे बच्चे मुझे यही मैसेज करते हैं, बहुत सारे बच्चे तो, कि सर NTSE हरियाणा और NTSE राजस्थान अपडेट क्यों नहीं दे रहे हैं। भाई वो अपने हाथ में नहीं है, अपने हाथ में नहीं है। बहुत सारे स्टेट्स ने NTSE का जो है नोटिफिकेशन दिया है, आप उनके जो है एप्लीकेशन अप्लाई करो। राजस्थान वाले बच्चे, हरियाणा वाले बच्चे, यूपी वाले बच्चे परेशान हो रहे हैं, आ जाएगा यार तुम्हारा भी NTSE का नोटिफिकेशन आ जाएगा, बट तुम अपनी पढ़ाई निरंतर करते रहो, मस्त रहो, खुश रहो और पढ़ते रहो, ठीक है। टेंशन नहीं लेना है। और सबसे सबसे बड़ी चीज ना, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं what is the strategy of this, what is the strategy of that. सबसे सिंपल स्ट्रेटेजी यार, अप्लाई करना चीजों, चीजों को चालू करो। कोई भी चैप्टर लो उसे पढ़ो यार, ढंग से पढ़ो, पेशेंस से पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करो, दैट्स इट, ठीक है। तो थोड़ा सा एक मोटिवेशन वाली बात थी, इंपॉर्टेंट बात थी, चलो मैंने तुम्हें बता दी। Let's start the session guys. ये सवा दस बजे सुबह जो क्लास हो रही है, ये सेंटर ऑफ मास की क्लास है, ये आईजेएसओ वाले बच्चों के लिए रन की जा रही है, ठीक है। खाली है अभी यहाँ पे। शाम को पांच बजे Unacademy प्लस प्लेटफॉर्म पे जो मेरा कोर्स चल रहा है कल, जी हाँ इसके कल क्लास है, सेंटर ऑफ मास वहां पर जो है मैं अभी पढ़ा रहा हूं, उसके बाद आपको कॉलिजन पढ़ाऊंगा, फिर रोटेशन पढ़ाऊंगा। इस कोर्स में अपने आप को एनरोल करने के लिए आप R A live referral code का इस्तेमाल करें, आपका टेन परसेंट फी गाइज यहाँ पे रिड्यूस हो जाता है। रिड्यूस फी में आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट बात, सेवन फोर्टी फाइव पी एम, जैसा कि आपको मालूम है रेगुलरली हम जो है आप लोग के लिए ntse crash course रन कर रहे हैं। आज ऑप्टिक्स लाइट चैप्टर की जो है फिफ्थ लेक्चर है, पांचवा लेक्चर है लाइट चैप्टर का, जहां हम रिफ्रैक्शन को और डीप में जाके समझेंगे। लेंसेज की भी आज की क्लास में बात करने वाले हैं। गाइस इस क्लास के जस्ट बाद थाउजेंड NTSE पीवाईक्यू जो है इस सीरीज का जो है क्विज session है। आज एक बहुत ही जबरदस्त जो स्टेट है इंडिया का वो लेके आऊंगा यहां पर, जिसका मैं क्विज कराने वाला हूं। वो सस्पेंस रहने देते हैं, रात को नौ बज के पांच मिनट पे जब ये क्लास स्टार्ट होगी वहां पर उस चीज की चर्चा करेंगे, वहां पर बात करेंगे। चलिए सेशन को आगे बढ़ाते हैं। ये शेड्यूल आपने देख लिया, ठीक है। ट्रैकर के अंदर भाई ट्रैकर जो है बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत सारे बच्चे पूछते रहते हैं ट्रैकर क्या है, ठीक है। अपने आप समझ जाओगे ट्रैकर को खोल के देखना। एंड इसके अलावा ट्रैकर के अंदर जो है मैंने NTSE के जितने भी फॉर्म्स आ चुके हैं, आप जो सेशन अभी देख रहे हैं इसके नीचे आपको ये लिंक मिल जाएगा, ठीक है। अगर मैं आपको बिल्कुल तसल्ली से ये चीज बताऊं, ध्यान से बताऊं, तो ध्यान से देखना, क्लियरली देखना, अभी आपको पता चल जाएगा। यूट्यूब आपने ओपन किया, अभी आप जो है, अभी जो है आप ये सेशन अटेंड कर रहे हैं, ठीक है। मतलब यहां से जो है एलसीएफएन में जो है आपको जाके मैं सेशन बता रहा हूं कि कौन सा सेशन आप अटेंड कर रहे हैं। So you are attempting attending this session. चलिए इसके नीचे चलते हैं। अ, ये रहा स्प्रेडशीट जो लिंक है, इसके अंदर देखो यार सारी चीजें जो है ज्यादा से ज्यादा सुंदर से सुंदर तरीके में जो है रिप्रेजेंट करने की तरीके से कोशिश की है। तो NTSE के पीवाईक्यू जो है मैंने जितने भी अभी तक कराए हैं यहाँ पर आप लोग के लिए रिप्रेजेंट करें। Then NTSE crash course जो हमारा चल रहा है, इस क्रैश कोर्स के अंदर देखो लाइट के सारे नोट्स जो है अपडेट कर दिए हैं, वीडियो के लिंक्स भी अपडेशन यहाँ पे चालू करवा दिया है, मतलब खुद ही ने किया है मैंने, ठीक है। Then इसके अलावा NTSE के जिस भी स्टेट के फॉर्म आ गए हैं आप डायरेक्टली उनके नोटिफिकेशंस पे जा सकते हैं, उनकी वेबसाइट्स है। एंड भाई त्रिपुरा वालों का तो लास्ट डेट भी आ गया परसों अप्लाई करने का, ठीक है। हर स्टेट के जो है यहाँ पर अरेंज्ड है, अपने अपने स्टेट के देख लेना, यूटिलाइज करना। इस ट्रैकर के अंदर और भी सारे कोर्सेज जो मेरे प्लस के कोर्सेज है उनका लिंक दे रखा है, यूट्यूब के कोर्सेज जो है उनका लिंक दे रखा है, ठीक है। तो you will be able to get everything from this tracker, बस यूज करना अच्छे से, इसको यूटिलाइजेशन करना आप लोग के लिए ही बनाया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सेशन को थोड़ा सा और आगे बताते हैं, बढ़ाते हैं। एंड जैसे आप Unacademy प्लस प्लेटफॉर्म का बच्चों Subscription लेते हैं, आप with study material with doubt solving sessions अपनी प्रिपरेशन Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म पे कर सकते हैं under the mentorship of educators, ठीक है। ये सारी बात मैंने आपको पहले भी बता रखी है, ध्यान से समझ लीजिए। लर्निंग ऐप के जरिए आप अपनी एजुकेशन जो है, प्रिपरेशन जो है कंटिन्यू कर सकते हैं। फीस स्ट्रक्चर दो साल का इक्कीस हजार, एक साल का सत्रह हजार पांच सौ। आर ए लाइव जो रेफरल कोड है ये परम सत्य है, इसका इस्तेमाल करते ही गाइस आपकी टेन परसेंट फी यहां पर रिड्यूस हो जाती है। जो रिड्यूस फी है पंद्रह हजार सात सौ पचास एंड ये रिड्यूस फीस आपकी जो है अठारह हजार नौ सौ हो जाती है। रिड्यूस फी के अंदर जो है आप Unacademy प्लस प्लेटफॉर्म पे जुड़ के with study material with doubt solving sessions अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं continue. When you are going to IIT JEE subscription, NEET subscription और एनी अदर प्लेटफॉर्म Subscription, ध्यान रखना आर ए लाइव परम सत्य है, इसका इस्तेमाल करते ही आपकी किसी भी प्लेटफॉर्म का जब आप Subscription लेते हैं टेन परसेंट गाइस फी जो है रिड्यूस हो जाती है, ठीक है। गाइस ये प्लानिंग के साथ हम चले थे, अभी तक हंड्रेड परसेंट रेशियो के साथ जो है सक्सेसफुली सारी चीजें हम कर पाए हैं। सेकेंड अक्टूबर से हमने ये स्टार्ट किया था, आज हम उन्नीस अक्टूबर।
2020 पे पहुंच चुके हैं। तो बिल्कुल 100% जो है मतलब प्रेजेंट रेशो आपका भी रहा, हमारा भी रहा, और हमने चीजें अटेम्प्ट करी है यहाँ पे। तो गाइस अब जो है लाइट चैप्टर एंड की तरफ जो है हमारा पहुंच रहा है। ये क्लास टेंथ का पूरा टॉपिक मेरी तरफ से डिलीवर हो गया। जी हाँ, कुछ बच्चे बोलेंगे सोर्सेज ऑफ एनर्जी भी है। सोर्स ऑफ एनर्जी एक आसान चैप्टर है, थ्योरेटिकल चैप्टर है, वो हमने अंत में रख रखा है। इसके बाद आपकी नाइन्थ की जो जर्नी है मेरे साथ चालू हो जाएगी, नाइन्थ क्लास की जर्नी, तो रेडी रहिएगा। एंड मैंने यहां पर हीट चैप्टर भी आईसीएसई वाले बच्चों ने कहा था कि सर हीट जो है बहुत सारे स्टेट्स के एनटीएसई में पूछा जाता है, तो मैंने आप लोग के लिए यहां पर ऐड भी कर रखा है। चलिए लेट्स स्टार्ट द session. पांचवा लेक्चर, ठीक है। मेरा आपसे जो है मतलब गुजारिश है ये, ठीक है, कि क्या करना है यार, प्रॉपर एक कॉपी लेके बैठना, हर चीज का नोट्स जरूर बनाना, चाहे तो शॉर्ट नोट्स बनाना, कैसे भी बनाना, but when you are studying something and you want to get maximum of this session, अगर आप चाहते हो कि यार इस सेशन से ज्यादा से ज्यादा चीजें सीख के जाए तो लिखना जरूर, लिखे बिना कोई फायदा अच्छा नहीं है। सिंस ये एक यूट्यूब का क्रैश कोर्स है, बहुत सारे बच्चे इसको यूट्यूब वीडियो की तरफ देख के जो है उन्हें लगेगा वीडियो की तरह देख ले, नहीं, ये आप अपनी मेहनत के लिए कर रहे हैं, अपने फायदे के लिए कर रहे हैं, तो प्लीज शॉर्ट नोट जरूर बनाते चलना, फायदा अपना खुद का है उसके अंदर। चलिए let's start this session guys. यहां पर जो है मैं आपको बता दूं, पहला लेक्चर, दूसरा, तीसरा, चौथा, आज ये पांचवा लेक्चर है spherical lenses. Spherical lenses पढ़ाने से पहले जो चीज लास्ट की क्लास में छोड़ी थी उसे कवर करेंगे, क्वेश्चंस भी आपको अटेम्प्ट कराएंगे, अच्छे क्वेश्चंस लेके आए हैं, एंड में हम लोग अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। चलिए देखिए यहां पर कुछ चीज आपको दिखाई दे रही है, बहुत सारे बच्चों को ये चीज ऑलरेडी पता है कि क्या हो रहा है यहां पर। आइए यहां पर इसको एक फॉर्मूले को डिराइव करने की कोशिश करते हैं, इस चीज को डेप्थ में समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब देखो यार, ये ग्लास स्लैब है यहाँ पे, ये ग्लास स्लैब मैंने यहां पे बनाई, ठीक है, एंड लाइट रे जो है इस सरफेस पे इंसिडेंट हो रही है यहां पे ऐसे। अब ये लाइट रे क्या है, ध्यान से देखना, ऊपर मीडियम है एयर, यहां पर है ग्लास एंड वापस यहां पर है air. So light ray is moving from rarer medium to denser. Air जो है आपका रेयरर मीडियम है, ये जो है आपका डेंसर मीडियम है, ये अगेन आपका रेयरर मीडियम है। तो लाइट रे रेयरर से डेंसर मीडियम में मूव कर रही है तो it will bend towards the normal. बच्चों ये ऐसे जाना चाहती थी बट ऐसे नहीं जाएगी, it will bend towards the normal, मतलब ऐसे हो जाएगी। अब जैसे ये इस सरफेस पे गिरेगी, यहां पे ये नॉर्मल है गाइज, ये नॉर्मल एंड ये नॉर्मल एक दूसरे के पैरेलल होगी, बड़ी ऑब्वियस सी बात है। लाइट रे यहां से ऐसे बाहर निकलेगी ऐसा। ये एंगल अगर रिफ्रैक्शन है, ये एंगल बच्चों यहां पे दिख रहा है एंगल आर है एंड ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है, तो अपन कह सकते हैं कि सिंस यार ये दो लाइट रे जो दो नॉर्मल हैं, both the normals are parallel to each other, both नॉर्मल्स आर पैरेलल, ठीक है, पैरेलल टू ईच अदर, एक दूसरे के पैरेलल है, आप साफ-साफ यहाँ पर देख सकते हैं। उसकी वजह से आउटपुट क्या मिलेगा, उसकी वजह से क्या कह सकते हैं आपकी सर ये एंगल जो है आर है तो ये वाला एंगल भी आर हो जाएगा। सिंपल मैथमेटिक्स, दो पैरेलल लाइंस हैं एंड एक ट्रांसवर्स ज्वाइन कर दी है, ठीक है, ये दो पैरेलल लाइंस हैं एंड एक ट्रांसवर्स डाल दी है, तो इस ट्रांसवर्स के डालने की वजह से क्या कह सकते हैं कि यार अगर आपको दिख रहा है कि ये एंगल आर है तो ये वाला एंगल भी आर हो जाता है। ये चीज आपको पता है भाई कि इस तरह से जो है यहाँ पर किया जाता है, ठीक है। देन इसके बाद क्या होगा, अगर यह गाइस ये एंगल आई है यहाँ पर, ये एंगल ऑफ इमरजेंस है, ठीक है। Angle of emergence and angle of I में एक बहुत सिंपल सा रिलेशन बनाते हैं। दोनों सरफेस पे बच्चों स्नेल्स लॉ लगाने की कोशिश करो। यहाँ स्नेल्स लॉ लगाओगे तो कैसे लिखोगे, one into sine I is equals to mu into sine R. Second surface पे लगाओगे तो कैसे लिखोगे सर, यहाँ पर इंसिडेंस हो रहा है एंगल आर पे, तो mu into sine R is equals to one into sine E. Guys इन दोनों, दोनों की मदद से, दोनों की हेल्प से आप कह पाएँगे angle I is equals to angle E. तो इंसिडेंस एंगल इमरजेंस एंगल के इक्वल हो जाता है यहाँ पे एक पैरेलल ग्लास स्लैब के अंदर। वेरी इंपॉर्टेंट सिनेरियो, ये बात हमें ध्यान रखनी है, एंगल आई बराबर angle E in case of parallel glass slab. इसके अलावा चलो देखो एक और इंपॉर्टेंट चीज आपको यहाँ समझनी है। अगर कोई आपसे कह देता है कि ये क्या है, ये क्या है, ठीक है, ये आपका एक्चुअल पाथ था, ये क्या है बच्चों, can you tell me what is the name of this? इसको भैया कहा जाता है लेटरल डिस्प्लेसमेंट। लेटरल डिस्प्लेसमेंट कभी कभार किसी किसी जगह इसे पैरेलल शिफ्ट भी कहा जाता है। लाइट रे जो है ऐसा लग रहा था कि यहाँ से सीधी जानी चाहिए, बट ग्लास स्लैब की वजह से एक शिफ्ट हो गई है। इसे कहते हैं भैया, ये लिखा हुआ लेटरल डिस्प्लेसमेंट या फिर पैरेलल शिफ्ट, लेटरल शिफ्ट भी बोल देते हैं या फिर पैरेलल डिस्प्लेसमेंट कुछ भी कह देते हैं, आपस में वर्ड्स के जो है नाम चेंज कर रहे हैं। ये शिफ्ट का फॉर्मूला कैसे निकल सकता है? सिर्फ, सिर्फ बेसिक ट्रिग्नोमेट्री का ज्ञान चाहिए, आप इजीली देख पाएँगे। तो देखिए यार मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे, बहुत ध्यान से इसको विजुअलाइज करना, बहुत इजीली आप लोग यहाँ पर इसे समझ पाएँगे। चलिए देखते हैं। ये यहाँ से मैंने जो है, ये जो पॉइंट आपको दिख रहा है ना, पहले नॉमेनक्लेचर कर लो। ये पॉइंट पी, ये पॉइंट क्यू, क्यू पॉइंट से मैंने सामने वाली लाइन पे एक परपेंडिकुलर डाला है ऐसा, इस पॉइंट को मार्क किया आर। गाइस हमें क्यू आर ई तो निकालना है, क्यू आर ही आपका लेटरल डिस्प्लेसमेंट है। तो इस फिगर को ध्यान से देखो, Q R is equals to lateral displacement या फिर लेटरल शिफ्ट, जो भी आप कहना चाहो। बड़ी बेसिक सी बात है जो चीज मैंने आपको यहाँ पे समझाई है अभी। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे की चीज समझते हैं। सर ये क्यू आर पता चल गया, नाउ नाउ आगे की तरफ क्या कह सकता हूँ मैं सर, क्या ये आपको ट्राइंगल दिख रहा है क्या? Triangle P Q R, triangle P Q R. मैं तुम्हें ध्यान से दिखाने के लिए इसे जो है ब्लू कलर से जो है हाईलाइट कर देता हूँ। I am highlighting that triangle जो आपको समझना है यहाँ पे।
समझ रहा होगा, ट्राइंगल पी क्यू आर, ठीक है। ट्राइंगल पी क्यू आर की भैया बात करेंगे यहाँ पे। ट्राइंगल पी क्यू आर के अंदर क्या मैं ऐसा कह सकता हूं क्या सर, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल कितना होगा, ये वाला एंगल बच्चों आई माइनस आर हो जाएगा, समझो। <coughs> एक सेकंड <coughs> रुकावट के लिए खेद है। <coughs> ये एंगल बताएं, ये एंगल आप कह सकते हैं सर देखो टोटल एंगल आई है, आर निकल गया तो ये आई माइनस आर हो गया, है ना। देखना है, विजुलाइज करना है बड़े ध्यान से, ठीक है। आई माइनस आर आपका यहां पे निकल गया। देन हम क्या कहेंगे सर, इसके अंदर साइन वाला फॉर्मूला लगाओ, बेसिक सा फॉर्मूला एक, sine of I minus R, ठीक है, it is equal to sine theta अगर आपने लिखा तो भाई ये आपका जो है परपेंडिकुलर है, ये आपका हाइपोटेनस हो जाएगा। परपेंडिकुलर क्या है, Q R divide by hypotenuse कितना हो जाएगा भाई यहाँ पे पी क्यू, ठीक है। आपने बोला यहाँ पर क्यू आर क्या था, क्यू आर ही तो आपका लेटरल डिस्प्लेसमेंट है जो आप निकाल रहे हो, ठीक है। इस लेटरल डिस्प्लेसमेंट पैरेलल शिफ्ट का नाम दे देते हैं, लेट अस से इसको मैंने डी कहा है, एंड इसकी जो थिकनेस है इसकी थिकनेस को टी कहा है, ठीक है। ये जो स्लैब है इसकी थिकनेस टी है, लेटरल डिस्प्लेसमेंट को बच्चों नाम दिया गया है डी। चलिए इस फॉर्मूले में सारी चीजें वैल्यू डालने की कोशिश करते हैं, तो ये निकल के आया D divide by P Q sine of I minus R की वैल्यू निकल के आ गई। आई होप यहां तक सारी बातें क्लियर होगी। सिंपल सिंपल सीधा साधा एकदम सिंपल सा फॉर्मूला हमने यहां पे लगाया है। चलिए अब दूसरे ट्रायंगल को उसके अंदर इमेजिन करने की कोशिश करते हैं। दूसरा ट्रायंगल कौन सा अभी नहीं दिख रहा है, ये जो नया ट्रायंगल है ये येलो कलर से हाईलाइट करूंगा मैं। ये देखो इस लाइन को सीधा नीचे डाल दो यहां पे, बिल्कुल सीधा। ये पॉइंट को कह देते हैं एस, ठीक है। तो ये ट्रायंगल देखो बच्चा लोग, ये ट्रायंगल ध्यान से देखना, ये वाला ट्रायंगल, ये येलो ट्रायंगल जो अब आपको दिखाई दे रहा है सर, इसके अंदर फॉर्मूला लगाने की कोशिश करो। यहां पे बताओ ये जो ट्रायंगल है इस ट्रायंगल का नाम क्या दिया गया है बच्चों, बड़े ध्यान से देखना। इस ट्रायंगल इज पी एस क्यू, आप कह सकते हैं सर ट्रायंगल पी एस क्यू दिखाई दे रहा है। ट्रायंगल पी एस क्यू के अंदर हम क्या कह सकते हैं सर, कुछ फॉर्मूला लगाओ जिससे आंसर जो है आसानी से आ जाए। यहां पर हम कह सकते हैं सर ये जो है ये कॉस आर का फॉर्मूला लगाने की कोशिश करते हैं। यहां पर ये एंगल आपको दिख रहा है कि सर ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन था। So what will be cos R, cos R की वैल्यू हो जाएगी भाई ये जो लेंथ है P S divide by P Q, ठीक है। ध्यान से देखना, P S divide by P Q, समझ में आ रहा है क्या? पी एस ये बेस, ये हाइपोटेनस, बेस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, गिवन है सर थिकनेस के बराबर। पी क्यू क्या है नहीं पता, पी क्यू क्या है कोई बात नहीं, लिखा रहने दो। तो आपको दिख रहा है सर पी एस की वैल्यू थिकनेस के बराबर है, थिकनेस ऑफ दिस स्लैब, तो cos R is equals to thickness divide by P Q. Guys दोनों तरफ से पी क्यू पी क्यू को निकाल के इक्वेट कर दो, आपका आंसर बहुत इजीली आ जाएगा। दोनों साइड से पी क्यू को इक्वेट कर देना है। तो यहां से लिखा आपने D of sine I minus R, यहां से आपने लिखा T of cos R. क्या मुझे डी की वैल्यू निकालनी थी? डी का आंसर आ गया कि यहाँ से बहुत इजीली दिख रहा है that lateral displacement is equals to T of sine I minus R divide by cos R. So that is the result जो आपको ध्यान रखना होता है। ये लेटरल डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला होता है, ठीक है। ये प्लीज लिख के रख लो। इस तरह से लेटरल डिस्प्लेसमेंट जो है उसका फॉर्मूला निकाला जाता है, T of sine I minus R divide by cos R, that is the formula. चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है ना यार, बहुत बार सवालों में बोल दिया जाता है कि angle of incidence and angle of refraction बहुत छोटे हैं, बहुत छोटे हैं तो क्या करेंगे? तो जनरल फॉर्मूला है, general, general formula, general formula lateral displacement निकालने का एनसीईआरटी में नहीं दे रखा है, बट ये लेटरल डिस्प्लेसमेंट निकालने का फॉर्मूला है। इस तरह से पैरेलल ग्लास स्लैब में ये निकाला जाता है, ठीक है। चलिए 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 थोड़ा सा जो है आगे बढ़ते हैं एंड इसको और डेप्थ में जानने की कोशिश करते हैं, ठीक है। यहां तक हम पहुंच गए थे नाउ, ठीक है। एक और इसी के अंदर एक और चीज डेप्थ में समझते हैं, ठीक है। डेप्थ मतलब देखें क्या हो रहा है यहां पे। अगर हमने बोल दिया if angle of incidence and refraction are very small, अगर ये बहुत छोटे हो गए, क्या आपको लास्ट क्लास की बात याद है? लेटर जो आपको मैंने वो पढ़ाया था, एपेरेंट डेप्थ रियल डेप्थ पढ़ाया था, तब भी ये चीज बताई थी that if angle of incidence of refraction are very small, if theta is small, अगर थीटा स्मॉल होता है तो sine theta is equals to tan theta is equals to theta. ये चीज याद है, भूल गए? ये चीज याद है, भूल गए? वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। अगर कॉस थीटा लिखना चाहेंगे तो सिंस थीटा बहुत छोटा है, कॉस जीरो क्या होता है, वन। कॉस अगर वन डिग्री निकालोगे तो भी वो वन के बहुत क्लोज ही आता है, तो स्मॉल थीटा के लिए ये वन लिख देते हैं। प्लीज ध्यान रखना, ये बहुत बार अजम्पशन जो है हम यूज करेंगे इस चैप्टर के अंदर। तो ये एजम्पशन जो है मैंने आपको कल की क्लास में बच्चों सिखाया था, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं, इस चीज को और आगे करने की कोशिश करते हैं। So what will be your formula? आपका फॉर्मूला आया था sir D is equals to T of sine I minus R divide by cos R, ठीक है। जरा अप्लाई करते हैं यही चीज। अगर angle of incidence and refraction अगर बहुत छोटे हैं बच्चों, तो आप क्या बोलोगे, D is equals to T, sine theta की जगह क्या लिख दोगे, थीटा, तो ये लिख दोगे आप I minus R. Cos R की जगह क्या लिख दोगे, कॉस आर की जगह भाई कॉस आर बहुत छोटा है तो वन लिख दोगे, तो ये आ गया आपका। तो आपने बोला D is equals to sir T into I common लिया, one minus R by I, ऐसा एक फॉर्मूला निकल के आया, one minus R by I. अब इसका कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे, ध्यान से देखो। Let's go back and let's try to see this, ठीक है। ये क्या लिखा हुआ है देखो बच्चों, यहां पर आपने स्नेल्स लॉ लगाया था। स्नेल्स लॉ लगा के क्या लिखा था, ऐसा आई और आर के बीच का एक रिलेशन ऐसा लिखा था, one into sine I is equals to mu into sine R. इसी स्नेल्स लॉ को जो है दोबारा इस्तेमाल करो। आपने बोला इफ, यही वाली चीज, if I and R are small, तो हम क्या बोल पाएंगे, 1 into sine I is equals to mu into sine R. इसके अंदर सर साइन को हटा दो, sine theta is equals to theta हो जाएगा बच्चों, तो I is equals to mu into R आपका आंसर आया। तो आप क्या बोल सकते हैं सर उस फॉर्मूले में 1 by mu is equals to R by I, ये पुट कर दो। बहुत बार ये फॉर्मूले का भी बच्चों इस्तेमाल किया जाता है, ध्यान से देख लो that lateral displacement is equals to T I 1 minus 1 by mu. ये रहा, ये रहा भाई, ये रहा, लिख लो यार, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो है मैंने आपको आज बता दी है। ये रहा लेटरल डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। अगर स्लैब के जो है angle of incidence, angle of refraction बहुत छोटे हैं तो ऐसे लगाओ। टी आई, टी क्या है? थिकनेस, आई क्या है? Angle of incidence, 1 minus 1 by mu करो, आंसर आ जाएगा। कहां, किसके लिए? जब angle of incidence and angle of refraction बहुत छोटे हैं। अगर इंसिडेंस छोटा है ना तो रिफ्रैक्शन अपने आप छोटा हो जाएगा, ठीक है। अगर इंसिडेंस छोटा है तो रिफ्रैक्शन को भी छोटा ले लेते हैं, ठीक है। वरना अगर बड़े एंगल है, किसी ने बोल दिया कि 45 डिग्री इंसिडेंस था और रिफ्रैक्शन 30 डिग्री हो रहा था, तो आप ये फॉर्मूला लगाएंगे। अगर बड़े एंगल होंगे तो go with this formula, and अगर स्मॉल एंगल्स होंगे तो गो विद दिस फॉर्मूला। आपको lateral displacement through the slab का फॉर्मूला याद करा दिया है, ये याद कर लो, T into sine I minus R divide by cos R, T into sine I minus R divide by cos R, याद हो जाना चाहिए। अगर छोटी है, अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बहुत स्मॉल है तो T I multiply by 1 minus 1 by mu, याद कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। इसके बाद वाला टी आई आर क्या है, ठीक है। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जो है, रिफ्लेक्शन गलत वर्ड है, रिफ्रैक्शन जो होता है या रिफ्लेक्शन होता है बताओ, तो नहीं सही वर्ड है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन ही सही है। बहुत बार बच्चे इसे बोल देते हैं कि रिफ्रैक्शन हो रहा है, नहीं भाई रिफ्रैक्शन गलत वर्ड है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन ही कहलाया जाता है। लाइट रे वापस से सेम मीडियम में लौट के आ जाती है। देखो सिनेरियो समझने की कोशिश करो क्या हुआ यहां पर। मैं एक बाउंड्री बना रहा हूं, एक सरफेस बना रहा हूं, ये बाउंड्री थी, ये ऊपर वाला मीडियम जो था रेयरर था, नीचे वाला मीडियम क्या था, डेंसर था। मैं तीन सिनेरियो आपके सामने बना रहा हूं, तीन सिनेरियो ध्यान से समझना। पहला सिनेरियो, लाइट रे ऐसे आई यहां पर, ये यहां पर आपने नॉर्मल ड्रॉ किया, लाइट रे अगर, अगर यहां पर बेंडिंग नहीं होती तो ये सीधी निकल जाती, बट यहां क्या होगा, डेंसर से रेयरर जा रहा है। बोलो बोलो जल्दी बोलो क्या होगा, it will bend away from the normal ऐसा, ठीक है। ये रिफ्रैक्शन का एंगल हो गया, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया। अब किसी ने बोला कि सर एंगल ऑफ इंसिडेंस को बढ़ाओ, आप बढ़ाते जाओगे बढ़ाते जाओगे, एक ऐसा मोमेंट आएगा, एक ऐसा मोमेंट आएगा जब एंगल ऑफ इंसिडेंस इतना हो जाएगा कि रिफ्रैक्शन वाली लाइट रे जो है वो ऐसे जा रही होगी, ऐसे।
ऐसे, ठीक है, समझ रहे हो। एक ऐसा मोमेंट आएगा, एक ऐसा मोमेंट आएगा कि रिफ्रैक्शन वाली लाइट रे ऐसे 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 होते तो बोलेगी अब कहां जाऊं, अब तो खत्म हो गई बात भाई। ये सिनेरियो कहलाया जाता है क्रिटिकल एंगल, ये सिनेरियो कहलाया जाता है क्रिटिकल एंगल। क्रिटिकल एंगल यहां पे है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट तरीका है, बहुत काम की चीजें आप यहां पे समझ गए। तो angle I is known as critical angle. Critical angle पे क्या हो रहा है बच्चों, दैट रिफ्रैक्शन जो है, रिफ्रैक्शन 90 डिग्री पे हो जाता है, ऐसे चली जाती है लाइट। अब हम क्या बोलते हैं सर, और बढ़ाओ एंगल ऑफ इंसिडेंस को जो है और बढ़ाओ, ठीक है। तो ये क्रिटिकल एंगल वाला सिनेरियो है, जो लाइट रे जो यहां से निकल रही है ये सरफेस से निकल रही है, कौन से, दोनों मीडियम के इंटरफेस जो है वहां से निकल रही है। अगर ऊपर रेयरर है नीचे डेंसर है तो इसके इंटरफेस से लाइट रे निकल रही है। अब आपने बोला एंगल ऑफ इंसिडेंस को और बढ़ाओ, तो रिफ्रैक्शन लाइट, रिफ्रैक्शन वाली लाइट ने बोला भाई मैं अब कहां जाऊंगी, अब मेरे पास तो एक ही तरीका है, मैं वापस सेम मीडियम में आ जाऊंगी। तो वही फिनोमिना जो है यहां पर मुझे आपको समझाना है। आपने बोला कि एंगल ऑफ इंसिडेंस को सर और बढ़ाएंगे हम, हमें जो है खुशी नहीं मिली, हम और बढ़ाना चाहते हैं। हमने ये एंगल ऑफ इंसिडेंस जो किया यहां पर आई, इसको क्रिटिकल एंगल से भी बड़ा कर दिया। I is greater than critical angle. Light ने बोला अब मेरे पास कोई रास्ता नहीं है, कोई चारा नहीं है, जिस एंगल पे आपने मुझे भेजा है उसी एंगल पे मैं वापस सेम मीडियम में लौट के आ जाऊंगी। गाइस ये जो फिनोमिना होता है, यहां पर जितनी लाइट आप फेंकते हो सारी की सारी लाइट जो है सेम मीडियम में लौट के आ जाती है। No energy will be transmitted from here to here, कोई भी एनर्जी ऊपर की तरफ नहीं जाती है। इसे कहा जाता है TIR, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन इस प्रोसेस को कहा जाता है। टीआईआर इसका नाम है, तो ध्यान रखना, कुछ बच्चे इसे रिफ्रैक्शन कह देते, नहीं रिफ्रैक्शन नहीं है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन है ये केस, ठीक है। एंड इस केस के अंदर हम कह सकते हैं I is greater than critical angle for TIR, ठीक है। और क्रिटिकल एंगल वाला सिनेरियो क्या है, scenario of critical angle, critical angle की भी बात कर ले। क्रिटिकल एंगल पे क्या हो रहा है, नीचे वाला मीडियम डेंसर था, ये रहा डेंसर था, तो हम बोलेंगे सर इसका refractive index mu into sine I is equals to, ये साइन आई कितना है, क्रिटिकल एंगल के बराबर है, ठीक है, तो इसे साइन सी लिखिए आप, इज इक्वल्स टू बाहर कितना जा रहा है, वन इंटू साइन नाइनटी। तो गाइस क्या दिख रहा है आपको, sine C is equals to one by mu. समझ में आई क्या बात, sine C is equals to one by mu, ऐसा आपका सिनेरियो बन जाता है, ठीक है। तो ये बहुत इस, इस फॉर्मूले को बच्चे, बहुत सारे बच्चे सोचते हैं इसको याद कर लेता हूं, रट लेता हूं, कुछ याद नहीं करना है, कुछ यहां पर रटना नहीं है, बेसिक सा प्रोसेस है, बेसिक सा प्रिंसिपल है, इसको ऐसे ही ध्यान रख लो कि ये इस तरह से sine C is equals to one by mu कैसे आया, इसका कंप्लीट प्रोसेस जो है ध्यान रख लो। चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, आगे की बातें करते हैं। ये क्रिटिकल एंगल वाली सिनेरियो होगी। अब देखो एक जबरदस्त चीज जो है ये यार देखो जनरली NTSE में इजी स्टेट्स में नहीं पूछी जाती है। अभी तक जो है मुझे लग रहा है कहीं डिफिकल्ट स्टेज में, स्टेट में जो है आंध्र वगैरह नहीं पूछा होगा और तो कोई पूछेगा नहीं इसे, ठीक है। ये जो सिनेरियो है रिफ्रैक्शन एट स्फेरिकल सरफेस, ठीक है। देखो मैं इसका एक ट्रिक आपको समझाता हूं कि यहां पर कैसे सारी चीजें निकल रही है। इसको ज्यादा डिटेल में, ज्यादा डेप्थ में आपको देखने की जरूरत नहीं है, बट फिर भी अगर मैं बताऊंगा तो बहुत इजीली आप समझ पाएंगे। यहाँ पे देखना गाइस, ठीक है। देखो हम जो है खुद से सरफेस बनाते हैं, खुद से बात करते हैं। एक सरफेस ऐसी थी बच्चों, ऐसे, ये देखो गाइस। अब यहां क्या था, ये आपने बोला कि ये प्रिंसिपल एक्सिस टाइप आपने यहां पे बना दिया, ठीक है। एंड आपने बताया ये जो आर्क आपने बना रखी है ना, ये सरफेस है गाइस, ये सरफेस है, इसका कुछ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू एंड इसका कुछ है म्यू वन, ठीक है। ये म्यू टू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, ये म्यू वन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। आपने ये चीज यहां पे समझी जैसे इसने यहां बता रखी है। अब देखना सिनेरियो समझना, ये जो कर्व्ड सरफेस है ना, ये कर्व्ड सरफेस, इस टॉपिक का नाम है रिफ्रैक्शन थ्रू कर्व्ड सरफेसेस। देखो टॉपिक का नाम देखो, रिफ्रैक्शन एट स्फेरिकल सरफेसेस और एट कर्व्ड सरफेसेस। आपने बोला कि ये जो आपने सरफेस ड्रॉ करी है सर, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर है कुछ आर, ठीक है। अब देखो यहां पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ था, लेट अस से ये ऑब्जेक्ट है, यहां पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ऑब्जेक्ट से लाइट रे इसके ऊपर फेंको ऐसे, ये आपने फेंकी। अब ये लाइट रे जो है ये चाहती थी कि ये ऐसे चली जाए, ऐसे जाना चाहती थी, बट आपने क्या बोला सर इसको जो है इसके सेंटर ऑफ कर्वेचर से कनेक्ट किया जाए, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से यहां पर मान लेना आर को, ये आपने रेडियस ऑफ कर्वेचर से इसे कनेक्ट किया। अब मुझे बताओ अगर मैं कह देता हूं ये म्यू टू जो है, ये जो म्यू वन है, mu two is greater than mu one, किस साइड बेंड करेगी ये? It will bend towards the normal और अवे। सोच समझ के बताओ, mu two is greater than mu one तो क्या होगा, it will bend towards the normal और away from the normal. Mu two बड़ा है, म्यू टू बड़ा है, बताओ बताओ। आप बोलोगे सर नीचे बेंड करनी चाहिए टुवर्ड्स द नॉर्मल, तो चलिए हमने बोला कि सर बेंडिंग हो गई, ये ऐसा हो गया, यहां पर ये इंटरसेक्ट किया, ठीक है। जहां पर ये इंटरसेक्ट कर रहा है वहां पर क्या बनेगा बच्चों, जिस जगह पर ये इंटरसेक्ट किया आपने बोला कि सर यहां पे इमेज फॉर्म हो गई, ठीक है। ये आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर पे ऐसा कनेक्टेड था, ठीक है। ये आपका ऑब्जेक्ट था, आपने नाम ओ दे दिया। लेट अस से कि इस पॉइंट को हम कह देते हैं, ये पॉइंट है आर हो गया, आई हो गया, इसे कहते हैं पी। पी से आपने एक नीचे एक लाइन गिराई, लेट अस से कि जरा नाम, थोड़े नाम बदलता हूं, इसका नाम दे रहा हूं यहां पे एम, इसका दे रहा हूं पी, इसका दे रहा हूं क्यू, ठीक है। अगर इसका अपर्चर स्मॉल होगा, अगर मैं कहता हूं small aperture, small aperture, same बात होगी भैया, स्मॉल अपर्चर है तो हम कह सकते हैं पी क्यू इज नेग्लिजिबल, ठीक है, दिख रहा है ये पी क्यू आपको दिख रहा है, ये नेग्लिजिबल हो जाएगा, P Q is equivalent to zero. अब जरा देखते हैं यहां पर फॉर्मूला कैसे निकल सकता है, बड़े ध्यान से देखना आप, ध्यान से देखना, अभी सारा का सारा फॉर्मूला एक बार में डिराइव हो जाएगा। ये लाइन थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी है, इसको थोड़ा अच्छा सुंदर सुंदर लाइन बहुत जरूरी, ठीक है, यहां बन रहा है, यहां मान लो कोई फर्क थोड़ी पड़ रहा है, ठीक है। आपने बोला सर देखिए एंगल्स का नाम नामांकन कर देते हैं, ये एंगल अल्फा है, ठीक है, ये एंगल को कह देते हैं ये एंगल बीटा है, ये एंगल को कह देते हैं कि ये एंगल गामा है। अल्फा बीटा गामा आपने अलग-अलग एंगल्स को यहां पे मार्क कर दिया, ठीक है। अब देखो बस आपको टेन थीटा का फॉर्मूला लिखना है, सारा काम अपने आप निपट जाएगा। सबसे पहले स्नेल्स लॉ लगा लेते हैं, स्नेल्स लॉ इस पॉइंट पे लगा लेते हैं। स्नेल्स लॉ क्या कहेगा, Snell's law will say that mu one into sine I is equals to mu two into sine R, ठीक है। ये जो एंगल है ये एंगल आई है, एंड ये जो एंगल है ये वाला एंगल नॉर्मल और इसके बीच का एंगल, ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है, ठीक है। ये चीज अपने को दिखाई दे गई यहाँ पे। Now what can I से, अगर मैं कह रहा हूं अपर्चर बहुत छोटा है, अपर्चर बहुत छोटा है तो ये सारी लाइंस बहुत पास पास होंगी। अगर पास पास होंगी ये तो इसकी वजह से एक और चीज कह सकते हैं, स्मॉल अपर्चर है, lines are very close to each other, lines are very close to principal axis, close to principal axis. इसकी वजह से क्या होगा, सारे angle, angle I, angle R, ठीक है, ये सारे के सारे angle alpha, angle beta, angle gamma, they all are very small, ठीक है, ये सारे के सारे very small, all are very small. अगर हम बहुत छोटे अपर्चर का यहां पर स्फेरिकल सरफेस ले रहे हैं तो आपने ये चीज समझी। अब देखिए आप क्या करेंगे यहाँ पे, आप बोलेंगे सर इसको तो बहुत ट्रिकी चीज करना है, साइन थीटा को क्या लिखते हैं, थीटा लिख देते हैं, तो कर दो यार, mu one into I is equal to mu two into R, ठीक है, यहां पहुंच गए आप। ये एक, एक कंडीशन आपको यहां पर पता चल गई। अब आप क्या करें सर, यहां पर टेन थीटा का फॉर्मूला लगाएं। टेन थीटा लगाने के लिए आप क्या बोलेंगे सर, वो फॉर्मूला लगाएं टेन थीटा, उसके लिए आप इस ट्रायंगल में क्या लिख सकते हैं, ये ट्रायंगल देखना, visualise this triangle, triangle O M Q, O M Q triangle दिख रहा है, ओ एम क्यू ट्रायंगल दिख रहा है, ट्रायंगल ओ एम क्यू में क्या लिख सकते हैं, O M Q, tan alpha is equals to M Q divide by O Q, ठीक है, tan alpha M Q divide by O Q. ये क्लियर कट आपको दिखाई देना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, इस ट्राइंगल में देखिए tan beta M Q divide by Q R, ठीक है, आपने बोला tan beta M Q divide by Q R. Triangle कौन सा लिया, M Q R. Triangle M Q R आपने यहां पे लिया है, ट्राइंगल एम क्यू आर की बात कर रहे हैं, M Q divide by Q R. ये एक और सिनेरियो दिख गया, बेसिक गणित है भैया, कुछ भी नहीं है। और उसके बाद आपने दूसरा ट्राइंगल लिया, ट्राइंगल कौन सा लिया, M Q I. Triangle M Q I आपको यहां दिखाई दे रहा है, एम क्यू आई। इसके लिए आपने क्या बोला, tan gamma is equals to, gamma कितना दिखाई दे रहा है भाई, M Q divide by Q I, M Q divide by Q I आपको दिखाई दे रहा है, आपने बोला M Q divide by Q I ले लिया सर, ठीक है। अभी दिमाग में बत्ती घूम रही होगी, सर करना क्या है ये तो बताओ, तसल्ली से देखते जाओ। ये डेरिवेशन करने की कोशिश कर रहे हैं, डेरिवेशन में ऐसे बहुत सारी चीजों को जोड़ तोड़ के अपन एक फॉर्मूला निकालने की हमेशा कोशिश करते हैं, तो वहीं अपन फॉर्मूले की तरफ पहुंचने की बच्चों कोशिश कर रहे हैं। हमें यहां तक जो है बेसिक ज्योमेट्री का इस्तेमाल किया गया है, फिजिक्स की फीलिंग तो अभी आई ही नहीं, ठीक है। तो हम क्या बोल सकते हैं, देखना भाई इस, इस चीज को ध्यान से देखो, हम इस ट्राइंगल में क्या करें, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, जरा देखो हम क्या कह सकते हैं, अल्फा बीटा एंड आई का एक रिलेशन बनाते हैं, अल्फा बीटा एंड आई का रिलेशन बनाते हैं, ये 180 माइनस आई होगा, ठीक है। आपको याद है ये प्रॉपर्टी याद है, इन दोनों एंगल का sum will be equal to I, ये प्रॉपर्टी याद है, alpha plus beta is equal to I. Triangle के अंदर ये पढ़े हैं या नहीं पढ़े हैं कि ये ट्राइंगल है ऐसा, ये एंगल अल्फा है, ये एंगल बीटा है, तो ये वाला एंगल अल्फा प्लस बीटा हो जाएगा। ये पढ़े हैं या नहीं पढ़े हैं, ठीक है। ये बेसिक बेसिक गणित आती है या नहीं आती है, बोलिए हाँ या ना। हर बच्चे की तरफ से हाँ या ना चाहिए, ठीक है। ये बेसिक गणित है, ये लाइन सीधी है, ये लाइन एकदम सीधी है, सीधी माफिक एकदम ऐसी, ठीक है। एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी सब बच्चे समझदार हैं, सब बच्चे समझदार हैं, सबको पता है कि भाई एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी कहलाई जाती है। हालांकि शब्द जो है मेरे पास फीलिंग थी, शब्द आपने उसे दे दिए, ठीक है, क्योंकि मैथमेटिक्स के चैंपियन तो आप लोग ऑलरेडी हैं, ठीक है। चलिए ये चीज समझ में आई अपने को। अब हम क्या करेंगे सर, यही बात इसके अंदर कर रहा हूं, यही सिनेरियो इसके अंदर कर रहा हूं, alpha plus beta is equals to I, आपने यहां पे लिख दिया alpha plus beta sir angle I के बराबर है, यहां तक पहुंच गए सर। अब क्या करें, अब क्या करें, ठीक है, अभी दिमाग लगाते हैं, कुछ ना कुछ करने की कोशिश करते हैं। सर इस ट्राइंगल को देखो, इस ट्राइंगल में क्या कह सकता हूं सर मैं, ठीक है, कुछ दिख रहा है क्या, कुछ दिख रहा है क्या, इसके अंदर कैसे कह सकते हैं, इस ट्राइंगल के अंदर क्या बोल सकते हैं, ठीक है। गामा है, आर है, ये 180 माइनस बीटा है, ये 180 माइनस बीटा है, तो इसके लिए क्या हो जाएगा, का हो जाएगा भैया इसके लिए? इन सबको ऐड कर दूँगा मैं तो वही चीज इसके लिए भी बन जाएगी। देखो gamma plus R plus 180 minus beta is equals to 180, तो ये वाले ट्रिक से gamma plus R is equals to beta, दिख रहा है क्या ये गामा प्लस आर, ये दिख रहा है क्या? I is equals to alpha plus gamma, ठीक है। नहीं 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 नहीं, I is equals to alpha plus gamma नहीं होगा, I is equals to alpha plus beta होगा भाई, ठीक है। ये, ये जो है ये ध्यान रखो यार एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी से। अब आपने क्या किया था सर, इस ट्रायंगल में लगाया था, मैं एक जगह आई लाना चाहता हूँ, एक जगह आर लाना चाहता हूँ। आई और आर होगा तभी तो खेलने में मजा आएगा। समझ में आई क्या ये बात? आई और आर होगा तभी तो खेलने में मजा आएगा। ये चीज दिख रही है क्या? हाँ या ना? That R plus gamma is equal to beta, हाँ या ना? ठीक है, तो ये R plus gamma is equal to beta दिखा क्या? कुछ ज्यादा नहीं हो गया क्या? ये बच्चा कह रहा है कुछ ज्यादा नहीं हो गया, ठीक है, ध्यान से देखता जा बेटा। R plus gamma is equal to beta के बराबर हो गया, तो अपन ने देखा यहाँ पे sir R plus gamma is equal to beta. अब देखो यार तुम्हारे सामने सामने आंसर निकला हुआ पड़ा है, यहाँ से आपको आई पता चल गया, क्या यहाँ से आर पता चल गया, क्या बीटा माइनस गामा, ठीक है, ये पता चल गया। अभी अभी आपने एक फॉर्मूला जो है सीखा था, mu one into sine I is equals to mu two into sine R, ठीक है। मैंने तुम्हें बोला था अगर एंगल्स छोटे होंगे तो ये आई और आर लिख देंगे, चलिए लिख देते हैं, आई और आर लिख देते हैं यहाँ पे। तो ये mu one into I mu two into R. Guys I की जगह क्या लिख दूँ, ये चीज पुट कर देते हैं, mu one alpha plus beta, ठीक है, is equals to mu two and इसकी जगह आर की जगह बीटा माइनस गामा। कुछ बच्चों के दिमाग में चल रहा होगा सर अभी भी क्या कर रहे हैं नहीं समझ में आ रहा है, देखते जाओ, दो मिनट के अंदर तुम्हारा आंसर आने वाला है। अब हम क्या कर रहे हैं सर, यहाँ तक पहुँच चुके हैं, अल्फा बीटा को इधर उधर अरेंज करो। यहाँ पर हमें दिख रहा है सर देखो बीटा, यहाँ बीटा का भाई दूसरा बीटा, ठीक है, एक साथ कर दो, ठीक है, तो बीटास को एक साथ कर देते हैं। ये लिखा हुआ है म्यू वन इंटू अल्फा, इधर उठा के लेके आओ किसको, म्यू टू इंटू गामा को इधर लाओगे तो प्लस हो जाएगा mu two into gamma. Sir beta को उधर ले जाओ, mu two beta minus mu one beta, beta, ठीक है। चलिए यहाँ तक पहुँच चुके हैं सर। अभी भी क्या कर रहे हैं सर, फीलिंग फीलिंग, अभी देखो ध्यान से देखो, mu one alpha plus mu two gamma is equals to sir mu two minus mu one, एक साथ लिखा मल्टीप्लाई बाय बीटा। अब बताओ यार, जैसे चालाकी पहले करी थी साइन थीटा को थीटा लिखा था, अब मैं थीटा को टेन थीटा लिख दूँ क्या? सब छोटा है, यही तो मजा है इस खेल का कि हमने थीटा को छोटा मान लिया, हमने बोल दिया स्मॉल अपर्चर वाले, उसके लिए तो मजाक कर लो, थीटा को साइन थीटा लिख दो, साइन थीटा को टेन थीटा लिख दो, कोई मना करने वाला नहीं है। तो म्यू वन टेन अल्फा, ठीक है, म्यू टू टेन गामा, ठीक है, is equal to mu two minus mu one tan beta, ठीक है। सर ये टेन में क्यों लिखा, इससे क्या फायदा होगा? टेन में लिखने से, ट्रेन में टेन में लिखने से क्या फायदा होगा, ये देखो, ये आ गया सारा चीजें, ये सब उठा के वहाँ पे पुट करो एंड आप फाइनल आंसर पे पहुँच जाओगे। M Q divide by O Q, लिखिए भाई लिखिए, mu one M Q divide by O Q plus mu two tan gamma कितना है sir, gamma gamma gamma, M Q divide by Q I, M Q divide by Q I. Sir mu two minus mu one को लिखें। सर टेन बीटा कितना है सर, टेन बीटा देखो दिख रहा है क्या, M Q divide by Q R, ठीक है, M Q divide by Q R. बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे NTSE में प्रूफ का क्या करना है। गाइस समझो समझो, जब टेढ़ा सवाल आता है तो हमें सारी बेसिक्स पता होनी चाहिए, तभी फायदा होता है। तो ये लिखा हुआ है mu one divide by O Q plus mu two divide by Q I is equals to mu two divide by mu one into Q R. ये गाइस आप फाइनली यहां पहुंच चुके हैं, फाइनल कुछ सॉल्यूशन पे आप पहुंचे यहाँ पे। इनकी जस्ट वैल्यू उठा के डालनी है आपको। ओ क्यू क्या है, ठीक है, देखो भाई ओ क्यू क्या है, O Q is the position of the object, ठीक है, तो आपने बोला यहां पे position of the object minus U, तो mu one minus U, mu two. Q I क्या है, क्यू आई क्या है, देखो भाई क्यू आई क्या है, क्यू से लेके आई पोजीशन ऑफ द इमेज, क्या लिखूंगा मैं, या इमेज है तो इसे लिखूंगा V, mu two minus V one. Q R क्या है, क्यू आर क्या है, क्यू आर सेंस बेटा इस डायरेक्शन में है, in the direction of light ray है, लाइट रे के डायरेक्शन में है, तो आप इसे क्या लिखेंगे, प्लस आर, प्लस आर लिखेंगे यहां पे, तो आपका ये आंसर आ गया plus R. So your final answer अब आपको दिख रहा है, दिख रहा है, यही फॉर्मूला बच्चे याद करते हैं, इसके पीछे की पूरी गणित तुम लोग के सामने लिखी हुई है। Mu two by V minus mu one by U is equals to mu two minus mu one divide by R, ठीक है। मैं आपको बता देता हूं क्या क्या चीजें लिखी है मैंने यहां पर। Mu two and mu one क्या है, refractive index, U and V क्या है, position of object and position of image, R क्या है, radius of curvature of that part, ठीक है, ठीक है। तो भाई इस तरह से ये चीज करनी थी, बहुत ही गजब की चीज थी, बहुत ही डेप्थ में आप लोगों ने ये चीज समझी, पूरी जानकारी आपको पता चली कि किस तरह से ये चीजें करनी है, ठीक है। हाँ, NTSE स्टेज 2 जब आप दे रहे हैं या फिर आंध्र, बिहार, हरियाणा किसी जगह ये काम आ सकता है, इसलिए मस्त पढ़ते चलो, शांति से समझते चलो, ठीक है। ये सारी जो बातें थी refraction through the curved surfaces, बच्चों ने फॉर्मूला याद कर रखा होता है, मैंने आज आपको समझा दिया। Mu two by V minus mu one by V is equal to mu two minus mu one divide by R, ये रहा इसका कंप्लीट, कंप्लीट फॉर्मूला। चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे चलते हैं एंड इसके बाद जो है हमें सवाल भी अटेम्प्ट करने हैं आज। चलिए नेक्स्ट चीज spherical lenses. Spherical lenses आप सब जानते हैं, एक तो कॉन्वेक्स लेंस होता है, एक कॉन्केव लेंस होता है। जनरली कॉन्वेक्स लेंस को कॉन्वर्जिंग लेंस कहा जाता है। अगर मैं ऐसा लिख दूं तो ट्रू और फॉल्स तुम बताना, ठीक है, ट्रू फॉल्स का क्वेश्चन है ये।
Convex lens is always converging in nature. बहुत बहुत बच्चों वाला सवाल है यार, ठीक है, बच्चों वाला सवाल है, बताओ ट्रू है या फॉल्स है, बोलो बोलो भाई, बताओ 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 बताओ। Convex lens is always converging in nature. बोलो बोलो बोलो, जल्दी जल्दी बोलो, ट्रू है या फॉल्स है? ये स्टेटमेंट एकदम असत्य है, फॉल्स है, ठीक है। कॉन्वेक्स लेंस डाइवर्जिंग भी हो सकता है, इट ऑलवेज डिपेंड्स कि उसका इनसाइड मीडियम और आउटसाइड मीडियम क्या है, उसके ऊपर ये प्रॉपर्टी डिपेंड करती है। तो यही चीज मैं बच्चों को समझाना चाहता हूं, ये बहुत बार बच्चे गलत कर देते हैं, ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं बताने वाला हूं आपको। अगर आपने कॉन्वेक्स लेंस ऐसा रख रखा है, देखो बच्चों देखो कॉन्वेक्स लेंस में क्या होता है, ये देखो लाइट रे, देखो इस चीज को इमेजिन करना, इस चीज को फील करना, लाइट रे ऐसे आई, यहाँ पे टकराई, आप क्या बोलते हैं कि सर ये नीचे की तरफ बेंड करेगी, क्यों करेगी भैया, क्यों करेगी? इसके पीछे का रीजन जानना चाहा कभी? इसके पीछे का रीजन ये है कि देखो यार ये एक स्फेयर से बन के बना हुआ था, स्फेयर से कट के बना हुआ था, एक स्फेयर था बहुत बड़ा, उस वाले साइड से ये पार्ट कट के बना हुआ था, तो इसकी जो रेडियस थी वो कहीं यहीं यहां थी, रेडियस थी यहाँ पे, ठीक है। इस रेडियस से आपने बोला कि सर ज्वाइन करते हैं एक बार। अब फिर आप क्या बोलते थे सर, अगर ये मीडियम डेंसर है अंदर वाला, डेंसर मीडियम है तो it will bend towards the normal, इसीलिए नॉर्मल की तरफ बेंड करती थी, ठीक है, क्योंकि ये मीडियम डेंसर है, तो ये ऐसे जाने के बजाय नीचे की तरफ बेंड करती थी, ऐसे चली जाती थी। फिर ये जब सेकंड सरफेस पे टकराती थी तो आप क्या बोलते थे सर, इसके लिए नॉर्मल जो है उसको ज्वाइन करें, कनेक्ट करें, ऐसे ही यहां का सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा, इससे आपने बोला कि सर ज्वाइन कर दीजिए। अब क्या होगा सर, यहां पे अगेन अब क्या हो रहा है, ये डेंसर से रेयरर में जा रहा है, डेंसर से जब रेयरर में जाएगा तो it will bend away from the normal, तो ये ऐसे जाने की बजाय ऐसे नीचे की तरफ और बेंड हो जाता है, ऐसे चला जाता है। तो दिख रहा है एक बार बेंडिंग नीचे हुई यहाँ पे, अगेन बेंडिंग नीचे हुई, बिकॉज ये रेयरर से डेंसर जा रहा था, फिर डेंसर से रेयरर जा रहा था। सपोज करो, सपोज करो कि सारी गणित उल्टी हो जाती, ऐसा हो जाता कि अंदर वाला मीडियम रेयरर हो जाता, सपोज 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 अंदर वाला मीडियम अगर रेयरर हो जाता तो क्या होता, अंदर वाला मीडियम रेयरर हो जाता तो लाइट रे बोलती कि मैं नॉर्मल की तरफ बेंड करूंगी नहीं, मैं नॉर्मल से अवे जाऊंगी, ठीक है। अगर ऐसा होता तो ये लाइट रे जो यहां पे आके गिरी थी ना, ये, ये था नॉर्मल आपका, ये रेड कलर का नॉर्मल था, ये रहा, ये नॉर्मल की तरफ बेंड की जगह ऊपर की तरफ चली जाती, ऊपर की तरफ जाती तो कुछ ऐसे चली जाती, ये रही, ऐसे चली जाती। फिर ये यहां पर आके दूसरे सरफेस पे टकराती, दूसरे सरफेस पे टकरा के बोलती कि यार अब क्या करूं। दूसरा सरफेस बोलता है यहां पे कि भाई अब तुम जो है ये देखो ऐसे, ठीक है, ये लाइट रे ऐसे जाना चाह रही थी, ऐसे जाना चाह रही थी। ये बोलता कि तुम कहां जा रहे हो, रेयरर। अगर अंदर वाला रेयरर है तो ये बोलता कि तुम रेयरर से डेंसर जा रहे हो, तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा, अगेन टुवर्ड्स द नॉर्मल ऐसे बैंड होता। तो दोनों बार ये जो है ऊपर की तरफ बैंड होती हुई दिखाई दे रही है, तो आपका आंसर उल्टा आ जाता, आपका आंसर उल्टा आ जाता अगर ये लेंस के अंदर का मीडियम उल्टा हो जाता। तो हम जनरली बताऊं क्या कह रहे होते हैं, ये हमारी जनरल थिंकिंग है, जनरल सोच है कि लेंस जो है वो ग्लास का है, लेंस जो है वो ग्लास का है एंड सराउंडिंग जो है वो एयर है, इसलिए, इसलिए हम बोल देते हैं कि कॉन्वेक्स लेंस क्या है, कॉन्वर्जिंग है। कॉन्वेक्स कॉन्वर्जिंग हम कह के आगे बढ़ जाते हैं। बट जस्ट इमेजिन करो, जस्ट इमेजिन करो उल्टा होता, कैसे होता कि यार मीडियम जो है, चारों तरफ का मीडियम जो है वो ग्लास का होता एंड ग्लास के मीडियम के अंदर एक एयर का लेंस होता, एयर का लेंस होता, उससे क्या होता, उसकी वजह से एयर का लेंस मतलब उसका मीडियम क्या हो गया, रेयरर हो गया, रेयरर मीडियम हो गया। तो ऐसे सिनेरियो में कॉन्वेक्स लेंस क्या हो जाता है, डाइवर्जिंग लेंस बन जाता है। समझ में आई क्या बात? अभी अभी ये बात बताई, एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो अभी अभी आप यहाँ पे सीख चुके हैं। तो इस बात का बच्चों बिल्कुल ध्यान रखना आपको कि कैसे यहां पर बाइफर्केशन हम कर रहे हैं। अब देखिए इस तरह के जो है अलग-अलग नॉमेनक्लेचर है, अलग-अलग नाम है। कॉन्वेक्स लेंस की भी अलग-अलग टाइप, ठीक है, डबल कॉन्वेक्स, दोनों साइड से कॉन्वेक्स। ये क्या है, प्लानो कॉन्वेक्स, एक, एक साइड से प्लेन, दूसरी साइड से कॉन्वेक्स। ये क्या है, कॉन्केवो कॉन्वेक्स, भाई एक साइड से कॉन्केव जैसी सरफेस है, दूसरी साइड से क्या है, कॉन्वेक्स सरफेस है। तो ये तीनों नाम आपको ध्यान रखने हैं, double convex, plano convex, concavo convex. चलिए आगे चलते हैं। ये जो है आगे कॉन्केव लेंस की बात करते हैं। कॉन्केव लेंस भी बच्चे तीन वैरायटी के होते हैं। ये डबल कॉन्केव, दोनों साइड से कॉन्केव, ठीक है। ये क्या है, प्लानो कॉन्केव, एक साइड प्लेन दूसरी साइड कॉन्केव। ये क्या है, कॉन्केवो कॉन्वेक्स, ठीक है, या कॉन्वेक्सो कॉन्केव बोलते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपने बोला कि ये सरफेस क्या है, कॉन्वेक्स, ये सरफेस क्या है, कॉन्केव, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखो तो तीसरा सिनेरियो दोनों का सेम है, बस उसी चीज को उल्टा पुल्टा करके रखा है, बट ऐसा पहले एंड दूसरे सिनेरियो में नहीं है, ठीक है। इसे जो है कभी-कभी क्राउन ग्लास भी कहा जाता है, क्राउन ग्लास, ठीक है। क्राउन ग्लास क्यों कहा जाता है, क्योंकि देखो ये क्राउन की तरह है, ये क्राउन है ऊपर, ठीक है। एंड इसे जो है फ्लिंट ग्लास भी कहा जाता है, फ्लिंट ग्लास, ठीक है, मतलब बीच में से ऐसा पतला हो रहा है, ये देखो, ठीक है, ये टोपी बन गई इसकी, ऐसी शेफ की टोपी बन गई, ये फ्लिंट ग्लास भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे की बात करते हैं। अब देखो यार, definitions in connections with spherical lens. Spherical lens के अंदर की डेफिनेशन देखते हैं, डेफिनेशन समझते हैं। बहुत सिंपल सी बात है गाइस। देखो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ठीक है, ये रहा। एक लेंस के दोनों तरफ सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है। लेंस कैसे बना है? स्फेरिकल जो पार्ट्स हैं, दो स्फेरिकल सरफेसेस के कॉम्बिनेशन से यहां पर लेंस बना हुआ है। तो ये देखिए, यही बात थोड़ी देर पहले विजुलाइज करवा रहा था, ये आपका लेंस बन गया, ये आपका कॉन्वेक्स लेंस यहां पे बन गया है। कॉन्वेक्स की प्रक्रिया आपने यहां पे देखी। इसके अंदर भी सेम वैसा ही नॉमेनक्लेचर, ये प्रिंसिपल एक्सिस आपको दिखाई दी, रेडियस ऑफ कर्वेचर जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से लेके ऑप्टिकल सेंटर, ऑप्टिकल सेंटर क्या है? लेंस का मिडल, मिडल वाला पॉइंट, सेंटर वाला पॉइंट। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से लेके ऑप्टिकल सेंटर का डिस्टेंस क्या कहलाया जाता है बच्चों? रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक है। इसके बाद आपने बोला कि सर ये जो लाइन है जो दोनों सेंटर ऑफ कर्वेचर को ज्वाइन कर रही है एंड ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है, that is known as principal axis. जरा यहां चलते हैं, ये क्या बनाया भैया? ये कॉन्केव लेंस बनाया आपने। Concave lens is available here guys. इसके अंदर हमने क्या बोला कि सर ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, एंड जो लाइन दोनों सेंटर ऑफ कर्वेचर को ज्वाइन कर रही है वो आपकी ऑप्टिकल सेंटर से भी पास हो रही है। And again radius of curvature यहां भी अवेलेबल है, रेडियस ऑफ कर्वेचर यहां भी अवेलेबल है, सेंटर वाला पॉइंट ऑप्टिकल सेंटर है। तो गाइस एक कॉन्केव एक कॉन्वेक्स, बहुत सिंपल सी बात, आप लोग को ये सारी जानकारी ऑलरेडी पता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो यार क्या हो रहा है, जब भी लाइट सेंटर से जो है ऑप्टिकल सेंटर से जब भी पास होती है, so when light passes through optical center, when light passes through optical center, it passes undeviated. इसका कोई बच्चा रीजन बता सकता है तो बोलो यार, इसका रीजन क्या है? When light passes through optical center, it passes undeviated. What is the reason for this? ठीक है, इसके पीछे का रीजन क्या है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है, बताने की कोशिश करो। When light passes through optical center, it passes undeviated. Undeviated मतलब डेविएशन नहीं होता, इधर उधर नहीं घूमती। वाई बोलो यार, अरे प्रॉपर्टी है पर प्रॉपर्टी के पीछे कुछ तो लॉजिक होगा ना, कुछ तो रीजन होगा ना, ठीक है। बहुत सिंपल सा रीजन है, सोचो सोचो सोचो, बताओ बताओ, मैं तुम्हें आंसर देता हूं। नहीं आया अभी आंसर, सही नहीं आया है, बोलो बोलो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ यार, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। Angle of refraction is equal to angle of incidence. नाई, रिफ्रैक्शन थ्रू कंपाउंड स्लैब में शिफ्ट कैसे निकालें, वो तो पढ़ा दिया, ठीक है, पढ़ा दिया, क्लास की स्टार्टिंग में पढ़ा दिया, ठीक है। मुझे लगा वो बच्चा आंसर दे रहा है, इसका आंसर भी यही है, ठीक है, इसका आंसर भी यही है कि जो बीच वाला पोर्शन होता है ना, ये एक तरह से कंपाउंड स्लैब की तरह बिहेव कर रहा है। देखो यार, अगर सिर्फ इतने से पोर्शन की स्टडी करोगे तो ये वाला जो पोर्शन होता है ये एक तरह से जो है कंपाउंड स्लैब की तरह एक्ट कर रहा होता है, मिडिल वाला पोर्शन, ठीक है। तो एक स्लैब की तरह जब एक्ट करता है तो लाइट क्या होती है, थोड़ा सा लेटरल शिफ्ट होता है, ठीक है, बट डेविएशन थोड़ी होता है। ग्लास स्लैब के अंदर डेविएशन थोड़ी है, लेटरल शिफ्ट है, और वो लेटरल शिफ्ट भी यहां पर नेग्लिजिबल हो जाता है क्योंकि थिकनेस ही बहुत छोटा है, लेटरल शिफ्ट जो है होना चाहिए था यहाँ पर। अगर थिक लेंस होता, थिक लेंस होता तो हमें लेटरल शिफ्ट दिखाई देता। बट अब हम यहाँ पर क्या कर रहे होते हैं सॉल्व करते वक्त, हर जगह सवालों में थिन लेंस की चर्चा की जा रही होती है। थिन लेंस है तो लेटरल शिफ्ट कैसे निकालोगे? D is equal to T I one minus one by mu. अरे भैया टी ही बहुत छोटा है तो डी क्या हो जाएगा? It is negligible, tending to zero. So that is the reason आप यहाँ पे कहते हैं कि यार ये जो लेटरल शिफ्ट है, ये लेटरल शिफ्ट है कुछ भी यहाँ पर नहीं हुई है, and no lateral shift and the light ray passes undeviated. बहुत इंपॉर्टेंट बात तुम्हें बताई यहाँ पर, इट पासेस अनडिविएटेड। गाइस अगर इसको भी आप इमेजिन करने की कोशिश करो तो ये देखो यार, ये देखो यार, ये क्या बन गया आपका यहाँ पर, ये ग्लास स्लैब की तरह एक्ट कर रहा है, ग्लास स्लैब की तरह एक्ट कर रहा है, तो light ray will passes undeviated through it, ठीक है। यहां पर लेटरल डिस्प्लेसमेंट हो सकता है, बट सिंस थिकनेस बहुत छोटी है तो वो भी जीरो हो जाएगी। आई क्या बात समझ में? तो बहुत सिंपल सी अंडरस्टैंडिंग थी, आपको ये चीज ध्यान रखनी थी, चीजें रिलेट करनी आनी चाहिए। अब आप रिलेट कर पा रहे हैं, बहुत ही बढ़िया बच्चों। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, आगे चल के बात करते हैं first principal focus and first focal length. अच्छा, बहुत बच्चों को पता ही नहीं होता है ये, ध्यान से समझ लेना, क्योंकि आईसीएसई बोर्ड की किताब में साफ-साफ लिखा हुआ है, सीबीएसई वाले बच्चों को पता ही नहीं है ये, क्यों? क्योंकि बुक में नहीं लिखा हुआ, उसमें गलती किसी की भी नहीं है, ठीक है। सीबीएसई ने बोला कि इतना सिखाना ही नहीं है, बट बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। फर्स्ट फोकस कौन सा है, सेकंड फोकस कौन सा है। फर्स्ट फोकस कौन सा है, ध्यान से देखो, जहां से लाइट रे, जहां से लाइट रे गिरकर पैरेलल हो जाएं उन्हें फर्स्ट फोकस डिफाइन किया गया है कि लाइट रे लेंस के ऊपर गिरी, गिर के parallel to the principal axis हो गई, वो बच्चों फर्स्ट फोकस है। तो इसे कहा गया कि ये कॉन्वेक्स लेंस का फोकस वन है, ठीक है। कॉन्वेक्स लेंस का फोकस वन इधर आता है, लोग उधर मार्क कर देते हैं कभी-कभी। आईसीएसई की किताब में साफ-साफ लिखा हुआ है। ये कॉन्केव लेंस है, कॉन्केव लेंस में क्या बोला गया कि लाइट रे जिस फोकस की तरफ जाना चाहती थी पर पहुंच तो पाएगी नहीं, टकरा के पैरेलल हो गई, ठीक है। तो इस तरह से ये जाना चाह रही थी फोकस की तरफ, ऐसा ऐसा ऐसा, एंड टकरा के क्या हो गई, सारी की सारी पैरेलल हो गई। तो ये आपका फोकस वन कहलाया जाता है। ध्यान रखना, कॉन्वेक्स का फोकस वन इधर है, कॉन्केव का फोकस वन इधर है, ये चीजें कंफ्यूज हो जाती। कोई बच्चा बोले ऐसा क्यों, भाई हमने डिफाइन किया है, ये हमारा डेफिनेशन है, समझो इस चीज को, दैट जिस पॉइंट से लाइट रे निकली, निकल के टकरा के पैरेलल हो गई कॉन्वेक्स में, वो एफ वन कहलाया गया, निकली। अब यहां पर क्या बोला गया, जिस फोकस पे लाइट रे जाना चाहती थी पहुंच नहीं पाई, टकरा के पैरेलल हो गई, वो चीज क्या है, कॉन्केव लेंस का फोकस वन कहलाया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये चीज आप समझ गए हैं। यहाँ पे next second principal focus and second focal length. Second कौन सा है, सेकंड बच्चों उसको डिफाइन किया गया जहां पर पैरेलल लाइट रेज मिल जाएं, ठीक है, कॉन्वेक्स के लिए।
पैरेलल लाइट रेज यहाँ मिल गई, तो इसको बच्चों F2 कहा गया। यहाँ कहा क्या, यहाँ का क्या, क्या कहा गया, पैरेलल लाइट रेज डाइवर्ज हो गई टकरा के, वो जहाँ से आती हुई अपीयर हुई, तो ये पैरेलल लाइट रेज जाके गिरी थी, गिरने के बाद ऐसे डाइवर्ज हो गई चारों डायरेक्शंस में, ऐसे ऊपर नीचे, तो गाइस इसको F2 कहा गया। तो ध्यान रख लेना, कॉन्वेक्स लेंस में F1 फिर F2 आता है। कॉनकेव के अंदर, कॉनकेव जो अभी अभी यहाँ पड़ा है पीछे, पहले F2 फिर F1 आता है। तो ये जो चीजें हैं ये कंफ्यूज नहीं होना चाहिए, किधर F1 किधर F2, प्लीज इस चीज को याद कर लीजिए अच्छे से, प्रॉपर्ली मैंने आपको बता दिया है कौन सा सेकंड फोकस कौन सा पहला फोकस। अब देखो rules to make ray diagram, rules बनाना जो है, रूल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला रूल, लाइट रे पैरेलल है, पैरेलल लाइट रे रिफ्रैक्शन के बाद फोकस से पास होती है, ये रूल वन, ठीक है, ये आपका रूल वन। रूल टू क्या कहता है बच्चों, लाइट रे जो है ऑप्टिकल सेंटर से जो आपने भेजी है, इट विल पास अनडिविएटेड, सीधी की सीधी भाग जाएगी जो आपने ऑप्टिकल सेंटर से फेंकी है। तीसरी रूल थ्री क्या कहता है, जो लाइट रे आपने फोकस से पास कराई है वो टकराने के बाद पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस हो जाएगी। बोलो ये कौन सा फोकस है, ये F1 है या F2 है, जल्दी बताओ, ये F1 है या F2 है, मैं जानना चाहता हूँ आपसे, बोलो ये F1 है या F2 है, जल्दी बताओ, कॉन्वेक्स के अंदर ये क्या है, बोलो। बिल्कुल सही बात बच्चा, देख ले बेटा अच्छे से देख ले। यहाँ पे ये जो था पहला वाला F1 था, फिर दूसरा वाला F2 था। लाइट रेस टकराने के बाद जिससे पैरेलल हो जाए वो कॉन्वेक्स के लिए F1 है। तो ये कंफ्यूजन नहीं होना है, कॉन्वेक्स में F1 इधर है, F2 यहां पर आता है, तो जिस पे लाइट रे जाके कॉन्वर्ज होती है ये भैया F2 था। तो ये चीज आपने समझ गए। ये जो रूल वन है और जो रूल थ्री है वो एक दूसरे का उल्टा पुल्टा है। Rule one and rule three are एक दूसरे का उल्टा पुल्टा, रूल वन एंड रूल थ्री एक दूसरे का उल्टा पुल्टा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे की चीज समझते हैं। Image formed by convex lenses. अब देखो लास्ट टाइम जैसे हर एक केसेस बताए थे ना, एक डायग्राम में संक्षेप में तुम्हें सारे केसेस जो है मैं यहाँ पर बताता हूँ। देखो कॉन्वेक्स लेंस के सारे केसेस एक ही डायग्राम में, ध्यान से देखना, ठीक है। ये देखो, ये आपने इस तरह से बनाया, ठीक है। आपने बोला भाई F1 C1 F2 C2, ठीक है। आपने अलग-अलग जगह पे जो है ऑब्जेक्ट को यहाँ पे रखा। सबसे पहले इंफिनिटी पे रखा, O one, दूसरा बियॉन्ड सी रखा सी वन ओ टू, फिर आपने यहाँ पे रखा ओ थ्री, ऐसे अलग अलग सिनेरियो समझ लो एक ही डायग्राम में, ओ फोर, फिर आपने यहाँ रखा ओ फाइव, फिर आपने यहाँ रखा ओ सिक्स, ठीक है। ऐसे अलग अलग केसेस एक ही डायग्राम में देखने का आपको यहाँ पर मौका मिल रहा है। अब आपने क्या बोला सर, इसके कॉरस्पॉन्डिंग इमेजेस कैसे बनेगी? Let's try to understand the image. अगर आपने ये इंफिनिटी पे रख रखा है तो आपकी इमेज कहां बनेगी? एफ टू पे बनेगी, यहां पे बनेगी आई वन, ये इमेज बन गई। अगर आपने ये सिनेरियो ओ टू रख रखा है तो इससे इमेज कहां बनेगी? यहां पे इमेज बनेगी, ये आपकी इमेज बन गई आई टू, ठीक है। अगर आपने ये ओ थ्री वाला सिनेरियो देखा तो इससे इमेज कहां बनेगी? इससे इमेज यहां पर बन गई सेम साइज की I three. जैसे ही आप focus and centre of curvature के बीच में आए, ओ फोर पे आए, तो इससे इमेज बन गई यहां पे आई फोर, ये हो गया। जैसे ही आप फोकस पे आए, इमेज कहां चली गई? इंफिनिटी पे। इंफिनिटी यार मैं बोर्ड से बाहर तो बना नहीं सकता, तो यहीं पर मान लो बिल्कुल नीचे तक इस तरह से जा रहा है, ये बिल्कुल इनफाइनाइट लेंथ का हो गया। Then जैसे आप ओ सिक्स पे आए तो इमेज किधर बन जाती है? वर्चुअल इमेज बन जाती है आपकी ऐसी बियॉन्ड दिस, ठीक है, ये आपकी बन गई I six. Can you see, जैसे जैसे आप पास में आते जा रहे हो इमेज एकदम से सडनली बड़ी होती जा रही है, देखो सडनली बड़ी होती जा रही है इस तरह से, ठीक है। तो ये जो है एक्सपोनेंशियली बड़ी होती जा रही है। फिर ये इंफिनिटी पे पहुंचने के बाद इसने बोला आप कहां जाऊं, तो वो इधर से निकल के आ गई और ये वर्चुअल बन गई। सो ये अलग-अलग केसेस एक ही डायग्राम में जो है मैंने सारे के सारे आपको रिप्रेजेंट करके दिखा दिए बच्चों। तो कॉन्वेक्स लेंस के अंदर ये सारी बात मैंने आपको बताई। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे की जो चीजें हैं देखो यार, यही बात बोली गई है, इंफिनिटी पे रखा तो इमेज बन रही है फोकस पे हाईली डिमिनिश्ड, ठीक है। इंफिनिटी पे रखा, ये रहा, तो इमेज क्या बन रही है फोकस पे highly diminished, real and inverted, ठीक है, ये दिख गई। नेक्स्ट सारी केसेस पे देखो रियल एंड इन्वर्टेड है, ये भी रियल इन्वर्टेड, ये भी रियल, ये भी रियल, ये भी रियल। जैसे आप छठे केस में जाएंगे, one two three four five six, sixth case में क्या हो जाएगा, जैसे आप यहां पे आएंगे वर्चुअल इमेज बन जाती है बच्चों, virtual and erect, virtual and erect, very important, that is the last scenario आपने यहां पे देखा। चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। Rules for image formation by concave lens. Concave lens समझने की बच्चों यहां पे कोशिश करते हैं। पहला रूल, पैरेलल लाइट रे इस तरह से डाइवर्ज होती है एंड ऐसा अपीयर होता है कि वो फोकस से आ रही है। बताओ ये कौन सा फोकस है, एफ वन है या एफ टू है, जल्दी बताओ वो कौन सा है, बताओ यार, एफ वन है या एफ टू है, जल्दी बताओ यार, बोलो बोलो बोलो, ये एफ वन है या एफ टू है, जल्दी बताओ यार, समझना चाहते हैं हम कि ये एफ वन है या एफ टू है, बताओ यार। एफ टू है, एफ टू है, बिल्कुल सही बात, इधर एफ टू होगा भाई। लाइट रे पैरेलल गई, डाइवर्ज हो गई यहां से, ऑप्टिकल सेंटर से जो पास हुई वो सीधी यहां पर निकल गई है। ये दोनों रूल्स जो है मैंने आपको यहां पे समझा दिए, बता दिए। चलिए image formed by concave lens की बात करते हैं। ये तो बहुत ही आसान है, कॉन्केव लेंस के लिए कुछ भी कर लो यार, कुछ भी कर लो, ठीक है। ये आपका इधर एफ टू, ये आपका इधर C2, ये आपका इधर F1, ये आपका इधर C1। क्या होगा यहाँ पे, अगर ये आपने इंफिनिटी पे रख रखा है, इंफिनिटी से रखने पे आपकी जो इमेज फॉर्म होगी वो इमेज कहाँ फॉर्म होगी, यहाँ पे। अगर आप थोड़ा पास में लेके आ जाते हैं, जैसे आप यहाँ पे लेके आ गए, आपने बोला यहाँ पे रख दिया मैंने, इसकी वजह से क्या होगा, रे डायग्राम बनाना बहुत ही आसान, लाइट रे जो ऐसी जाएगी डाइवर्ज कर दो, ऐसे भेज दो, जो लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से पास होगी ऑप्टिकल सेंटर वाली को जो है सीधी दिखा दो यहाँ पे, ये ऑप्टिकल सेंटर से ऐसा, तो इमेज कहाँ बन गई, ये बन गई, ये रही। इस तरह से आपकी जो है ये आपका ऑब्जेक्ट था और ये इसकी आपकी इमेज बन गई। तो इमेज जो है ना, अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे है तो फोकस पे ऑब्जेक्ट कहीं भी है तो आपकी image focal length and optical centre के बीच में बन रही होती है। तो ध्यान रखना ये यहाँ पर जो है इमेज वर्चुअल बन रही है, ठीक है। तो यही सिनेरियो समझाया गया, इंफिनिटी पे है तो फोकस पे बना दो, highly diminished but virtual and erect, virtual and erect. यहां क्या बन गई, diminished but between optical centre and focus. तो प्लीज रिमेंबर दिस थिंग, ये चीज आपको यहां पर समझनी थी। आगे बढ़ते हैं यार, पावर ऑफ लेंस, पावर का फॉर्मूला क्या होता है ध्यान से देखना। फोकल लेंथ को कभी भी डायरेक्टली ऐड नहीं कर सकते। लेट अस से आपको दो लेंसेज गिवन है, ये एक लेंस है, ठीक है, इसकी फोकल लेंथ आपको दे रखी है, इसकी फोकल लेंथ बच्चों पॉजिटिव होगी, एंड ये आपको दे रखा है, इसकी फोकल लेंथ आपकी यहाँ पे नेगेटिव होगी। लेट अस से ये F1 है, ये F2 है। अगर आपको किसी ने बोला नेट पावर निकालो, पावर नेट निकालने के लिए आप डायरेक्टली पावर्स को ऐड कर सकते हैं। इसका मतलब one upon F equivalent is equals to one by F one plus one by F two. इस तरह से करके आप फोकल लेंथ यहाँ पे निकाल सकते हैं। फोकल लेंथ निकालने का जो तरीका है मैंने आपको यहाँ पे सिखा दिया है, बता दिया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और हाँ, एक बच्चे ने बोला था सर एफ टू सी टू पे होगा, सही बात है भैया, एफ टू जो है एफ टू एंड ओ के बीच में होगा। तो if object between F two and C two, the image will between F two and O. Absolutely correct बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे वाली चीज देखते हैं, power of lens. Lens formula क्या है, इसका प्रूफ बच्चा नेक्स्ट क्लास में जाएगा, बट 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 फॉर्मूला समझ लो। फॉर्मूला क्या है, one by V minus one by U is equal to one by F. सवाल, सवाल करने का टाइम आ गया है। वी क्या है, वन बाई वी का मतलब वी जो है पोजीशन ऑफ इमेज, साइन के साथ रखेंगे यहाँ पे, विद साइन रखना है, sign as is as it is है जैसा आपको मिरर में पढ़ाया गया था। यू क्या है आपकी position of object, guys with sign रखना बहुत जरूरी है। एंड एफ क्या है, focal length. Guys focal length को भी विद साइन रखेंगे हम। हमें पता है कॉन्वेक्स लेंस के लिए, कॉन्वेक्स लेंस के लिए फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है एंड कॉन्केव लेंस के लिए फोकल लेंथ नेगेटिव होती है। तो इस बात का ध्यान रखना है, विद साइन सारी चीजें पुट करनी है, अपन आगे बढ़ते जाएँगे। लेंस फॉर्मूले के बाद लेंस मेकर्स फॉर्मूला भी नेक्स्ट क्लास में ही आएगा। अब बच्चों मैग्निफिकेशन की बात करते हैं। Magnification H I by H O होता है, इसको यहाँ पर बच्चा लोग we by you की तरह दिया गया है। इन दोनों, दोनों फॉर्मूले का प्रूफ नेक्स्ट क्लास में अपना शिफ्ट होगा, नेक्स्ट क्लास में जाएगा, टेंशन लेना ही मत, हम बताएँगे आपको। चलिए कुछ सवाल करते हैं। ये रहा आज की क्लास का पहला सवाल। चलिए एग्जैक्ट 8:47 पे सवाल जो है चालू हो गए हैं हमारे। Come on guys, let me just check कि इसके बाद जो अपनी Unacademy वाली जो क्लास है जिसके अंदर मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराऊँगा, एक बहुत ही गजब स्टेट के आप लोगों को आज बहुत ही विचित्र स्टेट का नाम आपको देखने को वहाँ मिलेगा। And I am just checking कि उस क्लास का टाइम क्या है भाई, नौ बज के पांच मिनट। इस क्लास के जस्ट बाद वो वाली क्लास है, तो रेडी रहे इस क्लास के जस्ट बाद वहाँ मिलने के लिए। चलिए बताएँ, आंसर बताएँ बच्चों। बेटा एक बच्चा पूछ रहा है पावर के लिए एफ वन लेंगे या एफ टू लेंगे। F one and F two same होते हैं भाई, उनकी डिस्टेंस जो है एफ वन का जो मैग्नीट्यूड है एंड एफ टू का मैग्नीट्यूड है सेम होता है, ठीक है। एंड मैंने बेटा तुझे पहले ही बता दिया है कि कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ पॉजिटिव है, तो तुझे ये सब डाउट होने ही नहीं चाहिए, ठीक है। बताऊँ डाउट क्या है, क्योंकि तू सर झारखंड सर झारखंड लिखने में तूने क्लास वेस्ट कर दी पूरी, ठीक है। तो इसलिए बोल रहा हूँ पहले पढ़ लो यार, ठीक है। झारखंड भी झारखंड जैसे अपना भारत का अभिन्न हिस्सा है, पढ़ते रहे हम, ठीक है। देखो यही तो ऐसे तो बच्चे जो हैं दूसरे एलियन प्लेनेट से आए हुए हैं, लाहौर की NTSE स्ट्रेटेजी, ठीक है। चलो ध्यान से देखो, consider a ray light passing through a rectangular glass slab, let the emergent ray shift laterally by a distance x. The shift x depends on, guys angle of incidence पे डिपेंड करती है, अभी अभी बात करिए, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे डिपेंड करती है, विड्थ ऑफ द स्लैब पे भी डिपेंड करती है। वाई? बिकॉज हमें मालूम है d is equals to T of sine I minus R divide by cos R. अगर सर बहुत छोटी है तो हम लिख देते हैं T I one minus one by mu, that's why that is the correct answer. इस तरह से आप कह सकते हैं angle of incidence, refractive index and width of the slab सब पे डिपेंड करता है, so D is the correct answer. चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। ये सवाल करो बच्चों, दूसरा सवाल। अगम्य बेटा पहले ये पढ़ ले, प्लस वाला बच्चा है, प्लस पे अलग से बात कर लेना। Come on guys, let's try to solve this question. करिए करिए करिए, सवालों को जो है, सवालों को तोड़ना है, मरोड़ना है, एकदम सारे सवाल कर देने हैं हमें। कम ऑन, दूसरा सवाल आप लोग के सामने।
कम ऑन गाइस, सारा का सारा हंड्रेड परसेंट फोकस सवालों को सॉल्व करने पे। चलिए कुछ बच्चे आंसर दे रहे हैं डी, कुछ दे रहे हैं बी, देखते हैं क्या सही आएगा क्या गलत आएगा। कम ऑन कम ऑन, सवाल सॉल्व करना है। Object is placed in front of a concave mirror of focal length F. Concave mirror है भैया, मिरर की बात हो रही है। An erect image is formed with an magnification of two, ठीक है। To obtain real image with the same magnification the object has to be moved through a distance of, कितने डिस्टेंस से मूव करो, ठीक है। ओके, इन फ्रंट ऑफ इस तरह से पुट किया गया है। तो पहले क्या मिल रही है आपकी, इरेक्ट इमेज मिल रही है। इरेक्ट इमेज क्या होती है, माइनस वी बाई यू, इसके अंदर वो टू आ रही है आपकी। तो वी की वैल्यू क्या आ रही है भाई, माइनस टू यू आ रही है। तो आप क्या कह सकते हैं सर, फॉर्मूला लगाओ one by V plus one by U is equals to one by F, ठीक है। इससे आपकी जो वैल्यू है वो कितनी निकल के आ रही है, वी की जगह आपने डाल दिया minus one by two U plus one by U. Focal length की वैल्यू कितनी है भाई, कॉनकेव मिरर, कॉनकेव मतलब ये वाला मिरर है, आपने बोल दिया sir minus one by F होता है, हमें पता है। Two U is equals to minus one plus two is equals to minus F, ये आपने लिखा है यहाँ पर, इससे आपका निकल के आया one by two U is equals to minus one by F. F की वैल्यू क्या निकल के आई, माइनस टू यू के बराबर, ठीक है। सॉरी, you की वैल्यू निकालनी थी, यू की value minus F by two के बराबर निकल के आई, मतलब फोकल लेंथ के आधे डिस्टेंस बच्चों आपने ला, लाकर ये रख दिया है, ठीक है। अब देखो इसने बाद में क्या बोला, अब आपको मैग्निफिकेशन क्या रखना है, माइनस जो यहाँ पर टू आ रहा था इसकी जगह माइनस टू रखना है। Let us try to understand. अब क्या हो गया, एम डैश आप जो निकाल रहे हैं माइनस वी बाई यू, ये बच्चों माइनस टू हो गया, तो वी की वैल्यू कितनी हो गई, टू यू के बराबर हो गई। चलिए सॉल्व करते हैं वापस से, one by V plus one by U is equal to one by F. Guys one by V की जगह वन बाई टू यू रखा, ये भी वन बाई यू था, एफ फोकल लेंथ नेगेटिव होता है हमें पता है, तो ये हुआ टू यू और ये हुआ three is equal to minus F. इससे सॉल्व किया तो यू की वैल्यू निकल के आई minus three F by two, ठीक है। ये भैया यू की वैल्यू बाद में नई वाली आ रही है, ये ओल्ड वाली है। आपको दिख रहा है कितने से डिस्प्लेस किया, the object has to be moved through a distance of, यार सी आंसर तो नहीं आ रहा है। Moved through, moved through a distance पूछा है, मूव्ड थ्रू अ डिस्टेंस कितने से मूव किया, माइनस एफ बाई टू से उठा के minus three F by two पे रख दिया, तो आंसर तो बी होगा। सी वाले बच्चे क्या कर रहे हो यार, सी वाले बच्चे come on guys, come on, let's be more attentive. आपने माइनस एफ बाई टू, देखो अब इस चीज को इमेजिनेशन आपके दिमाग में ये पॉपअप होना चाहिए, सारी की सारी चीजें आपको ये दिखना चाहिए यार कि उसने सवाल में क्या बोला है, उसने सवाल ने आपको ऐसा कहा था। देखो ध्यान से देखो, सवाल ने क्या कहा था, देखना देखना ध्यान से देखना, ये कॉनकेव लेंस था, सॉरी कॉनकेव मिरर था, आपको ऐसे बोला था कि भाई ये पहले फोकल लेंथ एफ है, इमेज जो है ऑब्जेक्ट आपने ऐसे रख रखा था, इसकी इमेज ऐसी बन रही है, ठीक है, मैग्निफिकेशन प्लस टू था। बाद में इसने बोला कि इसे कहां पर उठा के रख दूं कि जो इमेज है मतलब डबल ही बननी है, तो मैंने तो बहुत ज्यादा बड़ी कर दी, इतनी बड़ी नहीं करनी आपको, ठीक है, ये भी ज्यादा बड़ी कर दी थी, इतनी बड़ी नहीं करनी, डबल ही करनी है, ठीक है। तो आपने बोला कि ऐसी इमेज बने, डबल डबल, ये मैग्निफिकेशन माइनस टू बने। इसका ये आंसर क्या निकल के आया कि पहले सर एफ बाई टू पे रखा था, बाद में थ्री एफ बाई टू पे रखा है। इमेजिन करो, ये कहा गया है सवाल में, कितने से डिस्प्लेस किया, ठीक है। डिफरेंस निकालने के लिए सवाल ने कहा था, तो ये इमेजिनेशन आपके दिमाग में क्लैरिटी आनी चाहिए कि सर ऐसा कुछ हुआ है, ऑब्जेक्ट इनिशियली ऐसा था, मैग्निफिकेशन प्लस टू था, बाद में ऑब्जेक्ट को इधर खिसका दिया, object is moved like this, तो इमेज ऐसी बन गई। That is the correct answer. आपको यहां पर ध्यान से समझना था। नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं, तीसरा क्वेश्चन आज की क्लास का। देखो भाई, देखो देखो, थर्ड क्वेश्चन देखो, थर्ड क्वेश्चन ये रहा बच्चों, थर्ड क्वेश्चन ये रहा आप लोग के सामने। कम ऑन गाइस, सोच समझ के आंसर दें, सोच समझ के आंसर दें, बहुतों का आंसर गलत है दोस्तों, धोखा हो रहा है आपके साथ। A boy runs towards a convex mirror, convex mirror मतलब ऐसा मिरर, ठीक है, ऐसा मिरर, ठीक है, with a speed of v, ये लड़का जो है v स्पीड से ऐसे भागता हुआ आ रहा है इधर की तरफ, ठीक है। His image is seen to move towards the mirror at a speed v dash, इसकी जो इमेज बन रही होगी यहाँ पे इतनी छोटी सी, ये मिरर की तरफ v डैश से आ रही होगी। देन बहुत कॉमन अंडरस्टैंडिंग से कह सकते हो, बहुत कॉमन अंडरस्टैंडिंग से। देखो यार, देखो 10 इमेजिन करना, अगर मान लो ये इंफिनिटी से भागते हुए, इंफिनिटी से भागते हुए पोल पे आएगा, इतना लंबा दौड़ेगा, तो इसकी इमेज कहां से कहां दौड़ेगी? इसकी इमेज जो है वो सिर्फ फोकस से लेके पोल तक दौड़ेगी, समझ रहे हो? अगर ये 1 किलोमीटर दौड़ा तो इसे कितना दौड़ना पड़ा? 1 मीटर भी हो सकता है, आधा मीटर भी हो सकता है। ये हमेशा ज्यादा दौड़ रहा है, इसे हमेशा कम दौड़ना पड़ रहा है, समझो समझो। तो ये जो we डैश है ये छोटा होगा आपका, we डैश छोटा होगा तो B is the correct answer. क्या कर रहे हो यार, ठीक है। ए कैसे होगा, सी कैसे होगा, ये जो है रियल में इमेज ऑब्जेक्ट जो है बहुत लंबा दौड़ रहा है, इमेज को कम दौड़ना पड़ रहा है, इमेज इज रनिंग स्मॉल, ठीक है, इमेज जो है कम। कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर ऐसा कैसे, हमें तो नहीं समझ में आया। देखो तुम ये फॉर्मूला देखो, one by V plus one by U is equals to one by F. याद है कल की क्लास में एक चीज बताई थी तुम्हें, दैट वेलोसिटी ऑफ इमेज, ये लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन वाली बात है कुछ, ये लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन जैसी कुछ बात है। क्यों? क्योंकि ऑब्जेक्ट जो है वो अलोंग द प्रिंसिपल एक्सिस दौड़ रहा है, ऊपर नहीं जा रहा। परपेंडिकुलर होता तो हाइट, अलोंग बात होती है तो वी एंड यू की चर्चा होती है। कल की क्लास का फॉर्मूला याद करना, that velocity of image is equals to minus v square by u square velocity of object. Guys आपको दिख रहा है हमेशा हमेशा कॉन्केव लेंस के अंदर v का जो मैग्नीट्यूड होता है वो छोटा होता है, u का मैग्नीट्यूड बड़ा होता है। तो आपको समझ में आ रहा है वेलोसिटी ऑफ इमेज हमेशा छोटी ही होगी। ये फॉर्मूला भी आपको आंसर दे रहा है, that is why correct answer is B. चलिए चौथा सवाल करते हैं। चौथा सवाल देखो बच्चों, ये रहा। समय समाप्ति की तरफ हम बढ़ रहे हैं, जल्दी जल्दी करें। Distance is directly proportional to speed, वो, वो कुछ भी नहीं बोलना है यहाँ पे, है ना। तरीका ये है बच्चा, एनटीएसई स्टेज 2 का कोई अपडेट नहीं है। कॉन्केव होता तो अलग-अलग केस का अलग-अलग आंसर होता बेटा। देखिए ये सवाल बताइए, चौथा सवाल। आज मैं बढ़िया बढ़िया सवाल लेके आया हूं, सब बच्चों फंस रहे हैं सवालों में, फंस रहे हैं सवालों में। बढ़िया सवाल है, बहुत बच्चे फंस रहे हैं। आंसर देके लड्डू और बोल रहे हैं उसे। अरे भाई आँखों का है धोखा, ये क्वेश्चन तुम्हारे लिए। क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, ठीक है। देखो भाई, in the figure shown below A B C are points on the principal axis. ये एक पॉइंट है ए, एक पॉइंट है बी, एक पॉइंट है सी, ठीक है। Principal axis of a spherical mirror भी हो सकता है, लेंस भी हो सकता है, हमें नहीं पता। Which of the following arrangements will produce I I one of the object O O one? I I one image है, ओ ओ वन ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अब यार तुम्हें साफ साफ दिख रहा है I I one is large, is large than O O one, ठीक है। अगर ये लार्ज है, ठीक है, तो लार्ज है तो यहां पर जो है पहली बात, कभी भी मिरर के अंदर देखो इन्वर्टेड इमेज बन रही है तो आप जो ऑप्शंस फटाफट कट सकते हैं, कॉन्वेक्स मिरर तो काट दो इस तरह से, एंड कॉन्केव लेंस भी काट दो। ए एंड डी तुक्का मारने वालों की पिटाई की जाए खुद से जोर जोर से, ठीक है। देन ए एंड डी तो कभी भी नहीं हो सकता क्योंकि इसमें तो इरेक्ट बनती है भाई, इसमें भी इरेक्ट बनती है। अब देखो यार, अगर तुमने बोला यहाँ पर कॉन्केव मिरर रखते तो तुम कैसे रखते कॉन्केव मिरर? ऑब्वियसली तुम कॉन्केव मिरर को ऐसा रखना चाहते। अगर बेटा तुम कॉन्केव मिरर ऐसा रख देते तो आई आई वन तो छोटी बनती ना, तो कॉन्केव तो गलत हो गया answer, that is why concave is wrong. अगर आप यहाँ पे रखते तो आपकी जो इमेज पास में बनती है, इमेज छोटी बनती है, केसेस रिकॉल करो, image is always smaller if object is farther away, तो ये इमेज छोटी बनती है, तो ये गलत हो गया है, गलत हो गया है, मिरर नहीं रख सकते हो। इस तरह से आपने इसे डिस्कार्ड किया। फिर आपने क्या बोला सर अब क्या बचता है यहाँ पे, लगाओ लेंस और मजे लो, ठीक है। लेंस में ऐसा होता है कि अगर ऑब्जेक्ट जो है एफ एंड टू एफ के बीच में रखा होता है तो इधर टू एफ के बियॉन्ड बनती है, लार्जर बनती है, तो कॉन्केव है। ये क्या हो गया, लेंस कहाँ है इसमें, गलत है यार, अच्छा देखना पड़ेगा। कॉन्केव मिरर एट ए, हाँ यार ये वाला ऑप्शन है ही नहीं यहाँ पे। कॉन्वेक्स लेंस होता तो हम लिख सकते थे, बट कॉन्वेक्स लेंस है ही नहीं यहाँ पे। इन्होंने बोला कॉन्केव मिरर एट ए, हाँ ये भी सही है, ये भी सही है, तो ये ऑप्शन भी सही होता जो मैंने तुम्हें बताया, पर ये दे ही नहीं रखा। इन्होंने बोला कॉन्केव मिरर, कॉन्केव मिरर को यहां लगाओ यार, मस्त आराम से हो गया आपका आंसर। आपने बोला सर ऑब्जेक्ट जो है पास में है, ऑब्जेक्ट जो है एफ एंड टू एफ के बीच में है, तो इमेज क्या होती है ऐसे में बियॉन्ड टू एफ बनती है, लार्जर बनती है, हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो मुझे लगा यार लेंस देना चाहिए ऑप्शन में, नहीं दे रखा था, so that is why concave mirror at A, that will be the answer. अगर एफ एंड टू एफ के बीच में रखा है यहाँ पे तो उसके पीछे इमेज बनेगी, इन्वर्टेड बनेगी, पीछे इमेज बन रही है दूर तो लार्जर बनेगी, ठीक है। आपको केस याद होना चाहिए। चलिए गाइस, यही सारी चीजें आज के सेशन में लेके मैं इकट्ठा हुआ था। कुछ और एक दो सवाल और थे, इसके बाद एक टफ वाला सवाल भी था, तो चलो मैं आपको टफ वाला सवाल होमवर्क में दे देता हूं, इस सवाल को देख लो, ठीक है। सब बच्चों से उम्मीद है कि ये सवाल अच्छे से यहां पर देख लेना, चाहे तो अभी मत करना, बाद में अटेम्प्ट करना, और जो है कमेंट बॉक्स में इसका जो है आंसर जरूर डालना। नेक्स्ट क्लास की स्टार्टिंग में डिस्कस करेंगे। अगले तीन मिनट में हमें प्लस प्लेटफॉर्म पे मिलना है स्पेशल क्लास में, इसलिए हम क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। ये वाला सवाल जो है जरूर करके आए, नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे। Thank you guys, thank you for joining this session. I hope आपको सारी क्लैरिटी के साथ मजा आ रहा होगा। जिस तत्परता और जिस मेहनत से मैं सारी नॉलेज तुम्हें प्रोवाइड कर रहा हूं, ट्रांसफर कर रहा हूं, दे रहा हूं, इन्हें उन नीडी बच्चों में जरूर पास ऑन करना जिनको जरूरत है NTSE Crack करने की, जो पढ़ने में बहुत इंटरेस्टेड हैं, इच्छुक हैं, बट उन्हें क्वालिटी चीजें नहीं मिल पा रही है। हमारा सीधा सा एम रहा है, सीधा सा एजेंडा रहा है कि बेस्ट टू बेस्ट कंटेंट जो है आपको डिलीवर किया जाए, सारा का सारा कंटेंट आपको डिलीवर करने की कोशिश की जाए। ट्रैकर के माध्यम से, ट्रैकर क्लास के स्टार्टिंग में बताया था, आप चीजों को फॉलो करते रहें, नोट्स डाउनलोड करते रहें, स्टडी मटेरियल यूज करते रहें। तो ये सारी चीजें बच्चों आप लोग की हेल्प के लिए बनाई गई है। Thank you for joining this session. Unacademy plus platform पे अभी एक क्लास है जिसके अंदर मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का क्विज करवाने वाला हूं, तो आप तुरंत इस क्लास के बाद उसे ज्वाइन कर सकते हैं। कैसे ज्वाइन करना है? Unacademy प्लस पे जाना, प्लस के अंदर स्पेशल क्लास में आपको मेरी क्लास जो है फाउंडेशन एंड NTSE प्लेटफॉर्म पे लाइव मिल जाएगी। Thank you for joining this session. Do like the video, like करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड जिस तरह से मैं आपकी मदद कर रहा हूं आप भी दूसरों की मदद जरूर करें। आर ए लाइव परम सत्य है, इसका इस्तेमाल करके foundation, NTSE, NEET, IIT JEE, CAT, AFCAT, UPSC किसी भी प्लेटफॉर्म का आप Subscription लेंगे आपको 10% फी डिस्काउंट मिलेगा और आप अपना लव एंड सपोर्ट मुझे शो कर रहे होंगे। Bye bye guys.